एक बार मुझे बता दीजिए ना कि ऑडियो वीडियो सब कुछ परफेक्ट है क्या? तो आज हम सेशन स्टार्ट करेंगे AFM लाइव बैच और बहुत ही अच्छी तरीके से पूरा हम कवर अप करेंगे। बस मुझे एक बार पहले बता दीजिए कि ऑडियो वीडियो वगैरह सब कुछ परफेक्ट है क्या? जल्दी से मुझे बता दीजिए ऑडियो वीडियो सब कुछ परफेक्ट है क्या, ताकि हम स्टार्ट करते हैं फटाफट से। Morning everyone, good morning. Yes, फटाफट से मुझे बताइए ऑडियो वीडियो सब कुछ परफेक्ट है क्या, ताकि हम स्टार्ट करें। सब कुछ परफेक्ट है? चलो यस, ऑडियो वीडियो सब परफेक्ट है। चलो जी, बहुत बढ़िया। तो अभी हम क्या करेंगे, आज से हम AFM का लाइव बैच स्टार्ट करेंगे। पहला एक या दो लेक्चर जो हमारे यूट्यूब में चलेगा, उसके बाद में सॉफ्टवेयर में हम डेली बेसिस पे 11 बजे सुबह सुबह 11 बजे से लेके 1:45 या फिर मैक्सिमम 2 PM तक हम कवर अप करेंगे। और हम मेक श्योर करेंगे कि जैसे मैंने कहा 50% ये जो हमारा लाइव बैच है 100% लाइव बैच नहीं है, बट आपका 50% लाइव बैच से ज़्यादा ही हम कवर अप करेंगे। जैसे मैं पहले बता देता हूँ आपको यहाँ पर हम कि क्या क्या हम लाइव बैच में कवर करने वाले और क्या आपको रिकॉर्डेड बैच से कवर करना है। मोस्ट ऑफ द चैप्टर्स, जो most of the important chapters है, प्रैक्टिकल चैप्टर्स हम लाइव बैच में कवर करेंगे। इसके अलावा कुछ कुछ चैप्टर्स जो है वो रिकॉर्डेड बैच मिलेगा और वो साथ के साथ ही आपको मिल जाएगा, ताकि आप साइड बाय साइड अगर आप रिकॉर्डिंग से भी आप फटाफट ख़त्म करना चाहो तो आप ख़त्म कर पाओगे। तो जैसे कि मैं आपको पहले बता देता हूँ हम क्या क्या करने वाले हैं यहाँ पर। तो देखिए, सबसे पहले हम क्या करेंगे, Advanced Capital Budgeting हम सबसे पहले आज से स्टार्ट करने वाले हैं, ये हम सबसे पहले स्टार्ट करेंगे। इसके बाद हम क्या करेंगे, Advanced Capital Budgeting के बाद मैं सिक्योरिटी वैल्यूएशन करूंगा। हम पहले प्रैक्टिकल जो चैप्टर है, बड़े बड़े इंपॉर्टेंट चैप्टर, वो टारगेट करेंगे। फिर हम डिस्कस करेंगे कॉर्पोरेट वैल्यूएशन। ये तीन चैप्टर डिस्कस करने के बाद उसके बाद हम डिस्कस करेंगे फॉरेक्स, फिर हम डिस्कस करेंगे डेरिवेटिव्स। ये सारे हम लाइव बैच में डिस्कस करेंगे। और फिर IRRM ये हम डिस्कस करेंगे, है ना, forex, derivatives, interest rate risk management, ये सारे प्रैक्टिकल चैप्टर्स हम लाइव डिस्कस करने वाले हैं। इसके अलावा फिर थ्योरी भी हम लाइव डिस्कस करेंगे। ये सारी चीज़ें मुझे जहाँ तक याद है, यही मैंने आपको कहा था कि हम लाइव बैच में हम डिस्कस करने वाले हैं। और इसके बाद आपके कुछ कुछ चैप्टर्स जो बचेंगे वो हम रिकॉर्डेड में डिस्कस करेंगे। जैसे वो भी मैं एक बार Telegram में खोल लेता हूँ, फिर मैं आपको बताता हूँ, ज़्यादा बेहतर रहेगा। मैंने आपको ऑलरेडी Telegram में आप लोग को डाला था एडवांस सिक्योरिटी, यस, ये सारे हमारे लाइव में डिस्कस होने वाले, लाइव हम सारे डिस्कस करेंगे और हम मेक श्योर करेंगे कि सारे कंसेप्ट्स को इस तरीके से डिस्कस करें कि हमारा अपार्ट फ्रॉम जो प्रैक्टिकल चैप्टर्स, जो प्रैक्टिकल क्वेश्चंस आएंगे वो तो सारे कवर हो, साथ में हमारे एमसीक्यूज भी अच्छी तरीके से टैकल हो जाए। और इतना मुझे भरोसा है कि जो भी चीज़ें मैं आपको पढ़ाऊंगा ना, समझ में तो सब कुछ आएगा, फॉर्मूलाज वगैरह कुछ भी रटने की जरूरत तो पड़ेगी नहीं आपको। आपको बस क्या करना, प्रैक्टिस करना पड़ेगा। जैसे कुछ कुछ क्वेश्चन है मैं मार्क करवाऊंगा कि ये क्वेश्चन आप प्रैक्टिस कीजिए, वो सभी क्वेश्चन आपको प्रैक्टिस करने पड़ेंगे। आप सोचोगे सिर्फ हम वीडियो देख ले, वीडियो देखने से काम बन जाएगा, जी नहीं, काम नहीं बनेगा। वीडियोस देखने के साथ साथ आपको लाइव हमारे साथ अटेंड भी करोगे अगर, तो उसके साथ साथ आपको मेक श्योर करना है कि जो भी चीज़ें मैं होमवर्क दूँ या कुछ चीज़ें मैं आपको प्रैक्टिस करने को कहूँ, तो वो सारी चीज़ें आप प्रैक्टिस अगर हमारे साथ साथ करोगे तो आपका क्या होगा पता है। जैसे अभी दिसंबर का महीना, दिसंबर जनवरी फेब का पकड़ के चलो 10 फेब तक हमारा ओवरऑल लाइव और रिकॉर्डेड दोनों आपका खत्म हो जाएगा। अगर आप मेरी बात सुनोगे तो मैं डेली बेसिस में आपको बता भी दिया करूंगा कि अभी आपको ये करना है, इस टाइम में आपको रिकॉर्डेड देखना है, वो सारी चीज़ें मैं आपको गाइड करूंगा ताकि afm जो हमारे एक सब्जेक्ट है वो afm सब्जेक्ट हम अच्छी तरीके से कवर अप करके 70 प्लस का हम टारगेट करें। तो ये हमारा लाइव बैच में चलेगा। तो इसके अलावा रिकॉर्डेड में क्या चलेगा, रिकॉर्डेड में जैसे आपको पोर्टफोलियो रिसेंटली रिकॉर्डेड है, वो रिकॉर्डेड में आपको देखना है, पोर्टफोलियो हो गया, म्यूचुअल फंड्स हो गया, मर्जर हो गया, मेनली ये तीन प्रैक्टिकल चैप्टर है। और आईएफएम भी मैं कोशिश करूंगा कि मैं लाइव ही करवा दूं, आईएफएम भी हम लाइव ही कर लेंगे। तो मैंने 50% तो नाम का कहा है, मोस्टली हम सारे लाइव करने वाले, कोशिश करेंगे कि मोस्टली हम सारे लाइव करें। कुछ 2-3 चैप्टर ही जो है कि हम 3-4 चैप्टर मैक्सिमम पकड़ लो जो आपको रिकॉर्डिंग देखना है, और वो आपके लिए अच्छा भी होगा। साइड बाय साइड जब जब मैं आपको बताऊंगा ये रिकॉर्डिंग देख लीजिए, तब आप रिकॉर्डिंग आप खत्म कर दो। और इसी के साथ पूरा का पूरा हमारा बैच हम कोशिश करेंगे 190 आवर्स में निपटा दें, और अगर मान लो उससे ज़्यादा भी गया तो 200 आवर्स के अंदर पूरा का पूरा ये खत्म हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको ये तो मैंने आपको गाइड कर दिया कि किस तरीके से आपको ये सारी चीज़ें हम कवर करने वाले हैं। रेगुलर बेसिस में हम सुबह 11 बजे मिलेंगे, 11 बजे से लेके 1:45 या 2 पी एम मैक्सिमम तक हम करके हम रोज कवर अप करेंगे। कभी मुझे लगा कि एक्स्ट्रा क्लासेस लेनी चाहिए, अच्छा रहेगा, तो हम एक्स्ट्रा क्लासेस भी लेंगे। चलो सैटरडे संडे को हमने ज़्यादा पढ़ लिया, थोड़ा एक्स्ट्रा क्लासेस ले लिया ताकि वो कवर अप करके और हम जल्दी ख़त्म करने की कोशिश करेंगे कि हमारा बैच और ज़्यादा जल्दी ख़त्म हो जाए, क्योंकि आप, आपका 3 सब्जेक्ट्स है। अगर हम सिर्फ सिंगल ग्रुप की बात करें तो मैं चाहूँगा सिंगल ग्रुप में आप क्या करो, आप एक दिन को 2 दिन में बांटो, सुबह और शाम। जैसे सुबह आप क्या करो, मेरे साथ आपने afm कर लिया पूरा का पूरा खत्म, 2 बजे तक आपकी क्लास खत्म हो जाएगी, 1:45 या 2 पी एम तक आपकी क्लास खत्म हो जाएगी। उसके बाद आपको कितना लगेगा, आधा घंटा 45 मिनट लगेगा उसको रिवाइज करने में या होमवर्क करने में, या मैक्सिमम 1 घंटा लगेगा। आप करके 3 बजे तक आप फ्री हो गए। उसके बाद में आपको थोड़ा बहुत रेस्ट वगैरह करना, सारी चीज़ें रेस्ट वगैरह करो, फिर शाम को वापस से 5 बजे बैठ जाओ, 5 बजे 5:30 बजे बैठ जाओ, पूरा शाम आपके पास पड़ा हुआ है। उस वक्त आप फाइनेंशियल रिपोर्टिंग करने लग जाओ। अगर आपने फाइनेंशियल रिपोर्टिंग के क्लासेस लिए तो फाइनेंशियल रिपोर्टिंग के क्लासेस आप देखो करके आप उसे कवर अप करो। तो अगर आप तरीके से करोगे, एक सब्जेक्ट तो कोई उठाना ही मत, आप कोशिश करना कि आप कम से कम 2 सब्जेक्ट उठाओ और 2 सब्जेक्ट को पैरेलली चलाओ।
जैसे कि मैं तो रिकमेंड करूंगा फाइनेंशियल रिपोर्टिंग और afm दोनों को आप क्या करो, पैरेलली चलो और दोनों को साइड बाय साइड आप खत्म करो। कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग ध्यान रहे, बहुत मस्ट है, क्योंकि एमसीक्यूज वगैरह आ गए हैं, सब्जेक्ट्स कम है आपके, तो इसलिए बहुत ज़रूरी हो जाता है कि आप क्या करो, कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग लो, वो बहुत ज़रूरी है आगे जाके। अब आगे मेरे ख्याल से वो शॉर्टकट्स वगैरह काम नहीं आएगा जहाँ पर आप एग्जाम ओरिएंटेड पढ़ाई वगैरह कर लोगे, ये सारी चीज़ें। कंसेप्ट्स का अंडरस्टैंडिंग आपको होना बहुत ज़रूरी है। अपार्ट फ्रॉम जो आईसीए के क्वेश्चंस है उसके अलावा भी क्वेश्चंस एक्स्ट्रा कंसेप्चुअली फ्रेम हो सकते हैं, तो उसके लिए भी आपको तैयार होना चाहिए। अब इस तरीके से तैयार हो जाओ कि आगे जाके पेपर कैसा भी हो आपका पेपर अच्छा जाना चाहिए। जैसे हमने रिसेंटली एफआर का पेपर देखा था, वो कंसेप्चुअल पेपर था। हाँ, अगर कोई बच्चा डीपली कंसेप्ट पढ़ के अच्छे से समझ के जा रहा है तो वो उस बच्चे को दिक्कत नहीं आएगी। बट अगर हम क्वेश्चन पॉइंट ऑफ व्यू से जाए कि आईसी का सिर्फ क्वेश्चन हम कवर कर ले, उसके रेलेवेंट हम कंसेप्ट देख ले, तो वहाँ पर दिक्कत आती है। और इसलिए हम क्या करते हैं, रेगुलर बैच में चाहे एफ आर हो afm हो, हम पूरा डिटेल में जाते हैं कि कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग हम ऐसा रखें कि अनकॉमन क्वेश्चंस भी जो हो वो भी हम अच्छे से क्रैक कर सकें, वो चीज़ें जरूरी है। तो चलिए आई थिंक मैंने आपको ये बता दिया कि हम किस तरीके से हमारा शेड्यूल रहेगा। अब आज की क्लास हम स्टार्ट करेंगे, अब हम ज़्यादा ज्ञान नहीं देंगे, आज की क्लास हम स्टार्ट करेंगे। और आज की क्लास में सबसे पहले आज हमारा नया चैप्टर जो रहेगा Advanced Capital Budgeting हम स्टार्ट करने को जा रहे हैं। बट उससे पहले मैं आपको कुछ बेसिक समझाऊंगा। एक घंटा पकड़ के चलो, एक घंटा मैं आपको बेसिक समझाने वाला हूँ अभी मैं। तो वो बेसिक्स बहुत जरूरी है। वो बेसिक्स आप में से कई सारे बच्चे को आता भी होगा तो कई सारे बच्चे को क्या पता नहीं भी आता होगा, बट जिसको भी आता है वो भी मेरे साथ पार्टिसिपेट करेगा, क्योंकि क्या पता आपको बेसिक्स आता हो पर उतना ज़्यादा क्लियर ना हो, तो हमारे साथ डिस्कस करके आपका रिवीजन हो जाएगा या तो, और या फिर और ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। और जिसको नहीं आता वो तो आराम से कर लेगा। तो यहाँ पर मेरा फोकस ये मैं नहीं मान के चल रहा कि आपने इंटर में क्या पढ़ा है, कब कहाँ क्या पढ़ा है, मुझे नहीं पता। मैं, मैं ये मान के चल रहा हूँ कि आप जीरो हो, आपको कुछ भी नहीं आता है। और एकदम हम बेसिक से स्टार्ट करेंगे, एकदम ग्राउंड लेवल में हम स्टार्ट करेंगे, ये मानते हुए आपको कुछ नहीं आता है, ताकि सारे बच्चे समझ जाए, किसी भी बच्चे को टफ ना लगे। किसी बच्चे को अगर इंटर में कुछ भी याद ना हो तो वो भी आराम से सभी चीज़ों को मेकअप, मेकअप कर ले। तो उसी स्ट्रेटेजी के साथ हम क्या करेंगे, हम तैयारी करेंगे अभी हम। तो चलिए अभी हम सबसे पहले क्या करेंगे, बेसिक समझेंगे। आप मुझे एक बार बता दो चैट बॉक्स में कि आप तैयार हो बेसिक्स में फोकस करने के लिए, क्या आप तैयार हो? एक बार आप मुझे बता दो। यस, एक बच्चे का कहना है कि सर लाइव का बैकअप मिलेगा, जरूर लाइव का बैकअप मिलेगा। सारे लाइव बैचेस का जो भी लाइव क्लासेस होगी उसका रिकॉर्डिंग बैकअप जरूर से आपको मिलेगा, वो हम हमेशा प्रोवाइड करते हैं, वो मिलेगा। जैसे कभी आपकी लाइव क्लासेस मिस हो जाती, कुछ हो जाती, तो आप आराम से रिकॉर्डिंग देख सकते हो। बट मैं ये रिकमेंड करूंगा, मैं ये सजेस्ट करूंगा कि लाइव बैच के साथ ही आप करो साथ साथ में, क्योंकि रिकॉर्डिंग के चक्कर में आप पूछना अपने सीनियर से, वो रिकॉर्डिंग के चक्कर में आप डेली बेसिस में नहीं पढ़ाई कर पाते हो और अल्टीमेटली आगे जाके आपका बहुत लंबा खींच जाता है। जो कोर्स जो सब्जेक्ट आपका दो घंटे में खत्म, दो महीने में खत्म हो जाना चाहिए, वो आप छः छः महीना लगा देते हो। कितने बच्चे तो एक एक साल तक ऐसे पढ़ा रहने देते, खत्म ही नहीं करते। तो लाइव के जरिए आप क्या करोगे, आप खत्म कर लोगे। और हाँ, अगर रिकॉर्डिंग भी देख रहे हो तो आप रिकॉर्डिंग में भी कंसिस्टेंसी बनाओ, पंक्चुअलिटी बनाओ कि मेरे लिए वो रिकॉर्डिंग भी लाइव की तरह मुझे एक दिन में एक क्लास तो करना ही है। अगर मैं नहीं कर रहा हूँ तो मतलब मैं गलत कर रहा हूँ, मैं फेल की तरफ जा रहा हूँ। ये चीज़ अगर आप समझ जाओगे तो दिक्कत नहीं आएगी। और फिलहाल तो चलिए अभी हम लाइव ले रहे हैं afm में, तो लाइव क्यों ना करो, आपको लाइव जरूर से करना चाहिए। चलिए, तो आई थिंक सबको सब कुछ क्लियर है। अभी हम बेसिक्स की हम बात करेंगे, एकदम बेसिक लेवल पे हम डिस्कशन करेंगे। एक बात आप मुझे बताइए, मान लो आज मैं जीरो ईयर पकड़ के चलता हूँ, ये फर्स्ट ईयर है। जीरो ईयर में मैंने मान लो मेरे पास रुपीस हंड्रेड है अमाउंट टू इन्वेस्ट, ठीक है, और मान के चलते इंटरेस्ट रेट जो है वो मान के चलता हूँ मैं टेन परसेंट है। आप मुझे एक बात बताओ, सिंपल सी बात, आपको इससे समझ में आ जाएगा कि फर्स्ट ईयर में आपको कितना रुपया चाहिए। अगर आप रुपीस हंड्रेड आप इन्वेस्ट करोगे टेन परसेंट इंटरेस्ट रेट में एक साल के लिए हम इन्वेस्टमेंट इन्वेस्टमेंट करेंगे तो सिंपल सी बात है, हमें वन ईयर के बाद कितना चाहिएगा, हमें वन ईयर के बाद हंड्रेड रुपीस जो हमारा प्रिंसिपल अमाउंट है वो भी चाहिएगा, और इसके अलावा हमें जो टेन परसेंट इंटरेस्ट है वो भी हमें चाहिएगा। तो फर्स्ट ईयर के बाद इसकी वैल्यू जो है वो हंड्रेड नहीं होगी, इसकी वैल्यू कितनी होगी, हंड्रेड टेन होगी। ये तो आपने एकदम अच्छे से समझ लिया। जीरोथ ईयर में अगर इसकी वैल्यू हंड्रेड है तो फर्स्ट ईयर में इंटरेस्ट को मिला दे तो इसकी वैल्यू क्या होगी, हंड्रेड टेन होगी। अब मेरा कहना यह है कि जीरोथ ईयर में आपका क्या रहता है, सिर्फ प्रिंसिपल रहता है। आप मुझे बताइए क्या जीरोथ ईयर में कभी भी इंटरेस्ट कंपोनेंट हो सकता है? इंटरेस्ट क्या है, टाइम वैल्यू ऑफ मनी है। टाइम आपका फ्यूचर में, जितना फ्यूचर में टाइम ज्यादा होगा उतना ज्यादा इंटरेस्ट होगा। तो प्रेजेंटली जीरोथ ईयर में आपका इंटरेस्ट कंपोनेंट नहीं होगा, ओनली प्रिंसिपल कंपोनेंट होगा। आज के दिन प्रेजेंटली, आज के दिन ओनली क्या होगा, प्रिंसिपल कंपोनेंट होगा। समझ में आया? कोई इंटरेस्ट कंपोनेंट नहीं होगा, कोई इंटरेस्ट कंपोनेंट नहीं होगा। और जो प्रिंसिपल कंपोनेंट जो भी वैल्यू आप इन्वेस्ट करोगे डेट इज व्हाट हंड्रेड परसेंट, ये हंड्रेड परसेंट होगा। और इंटरेस्ट तो आपका है ही नहीं, तो जीरो पकड़ के चलते, इंटरेस्ट तो आपका है ही नहीं यहाँ पर। बट अगर मैं आपको बोलूँ फर्स्ट ईयर में, फर्स्ट ईयर में जैसे कि हमने देखा फर्स्ट ईयर में क्या क्या होगा, दो चीजें होगी यहाँ पर। फर्स्ट ईयर में प्रिंसिपल कंपोनेंट भी होगा, जो आपने प्रिंसिपल इन्वेस्ट किया था हंड्रेड परसेंट, ये भी होगा फर्स्ट ईयर में। इसके साथ साथ आपका इंटरेस्ट कंपोनेंट भी होगा फर्स्ट ईयर में, कितना होगा, टेन परसेंट होगा। तो आप मुझे बताइए हमने क्या देखा, जीरो ईयर में ओवरऑल कितना है, हंड्रेड परसेंट है, सिर्फ प्रिंसिपल कंपोनेंट हंड्रेड परसेंट है। बट अगर आप देखोगे फर्स्ट ईयर में, फर्स्ट ईयर में टोटल हंड्रेड टेन परसेंट है। हंड्रेड परसेंट का प्रिंसिपल और टेन परसेंट का इंटरेस्ट, ये सभी चीजें जानना बहुत जरूरी है, अच्छे से समझना बहुत जरूरी है। तो आप यहाँ पर देखो दोनों में फर्क। तो अब अगर मैं आपके साथ डिस्कस करूं, मैं आपको ये बोलूं जीरो ईयर, और फर्स्ट ईयर, ठीक है। और मैं बोलूँ इंटरेस्ट रेट अगर टेन परसेंट है, अगर इंटरेस्ट रेट टेन परसेंट है तो आप बताइए जीरो ईयर में जो भी वैल्यू होगी वो कितनी होगी, हंड्रेड परसेंट होगी, लेकिन फर्स्ट ईयर में हंड्रेड टेन परसेंट होगी। जो भी वैल्यू होगी, जो भी वैल्यू होगी वो हंड्रेड टेन परसेंट होगी। ये हम एक बार समझते हैं। तो आपने मुझे अभी जस्ट बताया कि अगर हम यहाँ पर इन्वेस्ट करें जीरो ईयर में, अगर हम हंड्रेड रुपीज़ इन्वेस्ट करें तो फर्स्ट ईयर में कितना होगा, hundred plus ten percent of hundred, ये कितना होगा, हंड्रेड टेन होगा। ये तो हमने समझ लिया आप, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। अब अगर आप मुझसे बोलो कि जीरो ईयर में सर और ये फर्स्ट ईयर में, हम मान के चलते फर्स्ट ईयर में अगर हमें कोई बंदा कहे कि वो हमें हंड्रेड टेन रुपीज़ देगा, सिंपल सी बात मैं आपको कह रहा हूँ, कोई बंदा अगर मुझे बोले कि वो फर्स्ट ईयर में मुझे हंड्रेड टेन रुपीज़ देगा, तो in such case zeroth year में मुझे कितना रुपया इन्वेस्ट करना चाहिए, क्योंकि ये प्रेजेंट वैल्यू का कंसेप्ट है जो मुझे इंटरेस्ट के साथ डिटेल में आपको समझाना है। मैं ये कहूँगा कि ये हंड्रेड टेन जो है ये मुझे कब मिलेगा, फर्स्ट ईयर में मिलेगा, और इंटरेस्ट रेट जो है मान लो वो टेन परसेंट है, टेन परसेंट का इंटरेस्ट रेट है, तो ऑब्वियस सी बात है ये हंड्रेड टेन क्या हुआ, ये हंड्रेड टेन के अंदर क्या क्या चीज़ें, हंड्रेड परसेंट प्रिंसिपल भी है और टेन परसेंट क्या है, इंटरेस्ट भी है, है ना। हंड्रेड परसेंट प्रिंसिपल भी है, टेन परसेंट इंटरेस्ट है। तो मैं क्या ये नहीं कह सकता कि ये हंड्रेड टेन जो है, मैं ये कह सकता हूं कि हंड्रेड टेन जो है इक्विवेलेंट टू हंड्रेड टेन परसेंट है। ये हंड्रेड टेन जो है ये हंड्रेड टेन परसेंट है, क्यों? क्योंकि इस हंड्रेड टेन के अंदर प्रिंसिपल भी है और साथ साथ में इंटरेस्ट भी है। तो मुझे जीरो ईयर की वैल्यू निकालनी है इस हंड्रेड टेन के बेस में, तो जीरो ईयर में क्या होगा, सिर्फ प्रिंसिपल होगा, इंटरेस्ट नहीं होगा। तो in such case zero year में हम क्या वैल्यू पकड़ेंगे, हम बोलेंगे कि अगर हंड्रेड टेन फर्स्ट ईयर में है तो जीरो ईयर में क्या वैल्यू आएगी, हम बोलेंगे hundred ten equivalent to hundred ten percent है। तो क्या मैं हंड्रेड टेन को डिवाइड बाय हंड्रेड टेन परसेंट कर दूं तो मेरा हंड्रेड परसेंट आ जाएगा। मैं अगर बोलूँ कि हंड्रेड टेन आपका इक्विवेलेंट टू हंड्रेड टेन परसेंट है, उसी को अगर हम हंड्रेड टेन परसेंट को डिवाइड कर दे तो हमारी आज की वैल्यू आ जाएगी, यानी हंड्रेड परसेंट वैल्यू आ जाएगी। और हंड्रेड परसेंट वैल्यू कितना आएगा, आप करो hundred ten divide by hundred ten percent, यानी इसकी वैल्यू आएगी कितनी, हंड्रेड वैल्यू आ जाएगी। और या फिर आप इस तरीके से भी जैसे बचपन में आप करते थे, बचपन में आप क्या करते थे, आप बोलते हैं कि अगर हंड्रेड टेन परसेंट आपका हंड्रेड टेन है तो ऐसा सिचुएशन में आप बोलते हैं वन परसेंट क्या होगा, hundred ten divide by hundred ten percent, तो आपका हंड्रेड परसेंट कितना होगा, hundred ten divide by hundred ten percent into hundred percent होगा। अब इस तरीके से लेते थे। तो यहाँ पर इससे बेसिकली आपका क्या आएगा, अल्टीमेटली अगर आप देखोगे परसेंट परसेंट कट हो जाएगा आपका, है ना, और 110 डिवाइड बाय 110 भी कट हो जाएगा, अल्टीमेटली इसकी वैल्यू 100 ही आने वाली है। आप देख लो। तो ये कहने का मतलब ये है कि आप इस तरीके से निकाल सकते हो प्रेजेंट वैल्यू, यानी फ्यूचर की वैल्यू से प्रेजेंट वैल्यू भी निकाल सकते हैं। जैसे प्रेजेंट की वैल्यू में इंटरेस्ट चढ़ाएंगे तो फ्यूचर की वैल्यू आएगी, वैसे फ्यूचर की वैल्यू से इंटरेस्ट निकाल दो तो प्रेजेंट वैल्यू आ जाएगा। चलिए हम और एग्जांपल देखते हैं, दो तीन एग्जांपल देख के हम पूरा क्लियर करते हैं चीजों को, ठीक है। एक और एग्जांपल लेता हूँ, मान लो इंटरेस्ट रेट है, मान लिया हमने इंटरेस्ट रेट है एट परसेंट, ठीक है, zeroth year first year, first year में वैल्यू मैं लेके चलता हूँ हंड्रेड फिफ्टीन, तो ये फर्स्ट ईयर में जो वैल्यू है हंड्रेड फिफ्टीन, मैंने जैसे कहा जीरो ईयर में हंड्रेड परसेंट रहेगा, तो फर्स्ट ईयर में कितना रहेगा, ऑब्वियसली बात है हंड्रेड एट परसेंट होगा। कैसे? क्योंकि आप एट परसेंट अगर आपको इंटरेस्ट चाहिए, अगर आप हंड्रेड परसेंट पैसा इन्वेस्ट करोगे तो वन ईयर के बाद हंड्रेड प्लस एट परसेंट इंटरेस्ट आपको हंड्रेड एट परसेंट मिलना चाहिए। तो क्या मैं ये बोल सकता हूँ hundred fifteen is equivalent to what, hundred eight percent, क्योंकि इस हंड्रेड फिफ्टीन के अंदर प्रिंसिपल भी है, इस हंड्रेड फिफ्टीन के अंदर क्या है, प्रिंसिपल भी है, कितना प्रिंसिपल है, कितना हंड्रेड परसेंट, और इसके अंदर इंटरेस्ट भी है कितना एट परसेंट का, क्योंकि एट परसेंट इंटरेस्ट है। तो ये हंड्रेड फिफ्टीन जो है ये क्या है, ये हंड्रेड एट परसेंट है। मुझे अब निकालना है सिर्फ हंड्रेड परसेंट, सिर्फ प्रिंसिपल कंपोनेंट निकालना है। तो मैं क्या कर सकता हूँ, मैं बोलूंगा इस हंड्रेड फिफ्टीन को हम प्रेजेंट वैल्यू में कैसे लाएंगे, हम अगर हंड्रेड फिफ्टीन को डिवाइड बाय हंड्रेड एट परसेंट कर दे तो हमारी हंड्रेड परसेंट की वैल्यू आ जाएगी। तो अगर हंड्रेड फिफ्टीन हंड्रेड एट परसेंट है तो हंड्रेड परसेंट कितना हुआ, आप सीधा hundred fifteen divide by hundred eight percent कर दो, आपका आ जाएगा हंड्रेड सिक्स पॉइंट फोर एट। तो one zero six point four eight जो आपका आएगा वो प्रेजेंट वैल्यू आएगा आपका, और इसको हम वेरीफाई भी कर लेंगे, देख लो। तो हंड्रेड सिक्स पॉइंट फोर एट हमें आज पैसा लगाना चाहिए, मतलब फर्स्ट ईयर में अगर हमें कोई हंड्रेड फिफ्टीन रुपीज दे तो हमें आज जीरो ईयर में हंड्रेड सिक्स पॉइंट फोर एट पैसा लगाना चाहिए। अब अगर आप वेरीफाई करोगे तो वेरीफाई करके देख लो हंड्रेड सिक्स पॉइंट फोर एट, चलो हमने पैसा लगा दिया, और एक साल के बाद हमें क्या चाहिए, हंड्रेड सिक्स पॉइंट फोर एट तो चाहिए, प्लस एट परसेंट उस पर इंटरेस्ट भी चाहिए। तो आप देख लेना ये आएगा हंड्रेड फिफ्टीन, ये आपका हंड्रेड फिफ्टीन आ जाएगा इस प्रकार। चलिए और हम करते हैं एक और एग्जांपल करते हैं, इंटरेस्ट रेट, आप इस बार पार्टिसिपेट करना मेरे साथ। मान लो इंटरेस्ट रेट थर्टीन परसेंट है, मान लेते हैं, ठीक है, पूरा बेसिक एकदम अच्छे से क्लियर कर लो, आगे जाके दिक्कत नहीं आएगी। Zero year first year, first year में मान लो किसी बंदे ने, आपने मुझे कहा कि फर्स्ट ईयर में आप मुझे ना सेवेंटी फाइव रुपीज दोगे, आपने मुझे ये कहा कि आप मुझे फर्स्ट ईयर में सेवेंटी फाइव रुपीज दे दोगे, मुझे आपको उधार देना आज, तो आज मैं जीरो ईयर में आपको कितना पैसा दूं कि फर्स्ट ईयर में मुझे सेवेंटी फाइव रुपीज जो मिलेगा वो इंक्लूसिव ऑफ थर्टीन परसेंट इंटरेस्ट भी मिल जाए। तो आप मुझे बताइए, आप अभी सबको आंसर आप लोग ही दोगे, बताओ ये सेवेंटी फाइव के अंदर क्या प्रिंसिपल भी है हंड्रेड परसेंट का, और इंटरेस्ट भी है कितना, थर्टीन परसेंट का। बताओ मुझे फटाफट से। तो सेवेंटी फाइव के अंदर इंटरेस्ट भी है प्रिंसिपल भी है, मुझे हंड्रेड परसेंट चाहिए प्रिंसिपल आज की वैल्यू। तो मैं क्या करूंगा, मैं बोलूंगा सेवेंटी फाइव को डिवाइड कर दूं हंड्रेड थर्टीन परसेंट से। अगर सेवेंटी फाइव हंड्रेड थर्टीन परसेंट है तो हंड्रेड परसेंट कितना होगा मुझे फटाफट से बताइए। किसी बच्चे ने जवाब दे भी दिया, sixty six point three seven answer आना शुरू हो गया। तो सिक्सटी सिक्स पॉइंट थ्री सेवन आपका जीरो ईयर का वैल्यू होगा, जीरो ईयर का वैल्यू sixty six point three seven होगा। और ये जो sixty six point three seven है, अगर मैं इतना पैसा आज लगाऊं, वेरीफाई भी कर लेता हूं, अगर इतना पैसा मैं आज लगाऊं, मुझे फ्यूचर में कितना चाहिए, सिक्सटी सिक्स पॉइंट थ्री सेवन तो चाहिए, साथ में मुझे थर्टीन परसेंट इंटरेस्ट भी चाहिए ऑफ सिक्सटी सिक्स पॉइंट थ्री सेवन, यानी कितना आप देख सकते हो ये सेवेंटी फाइव आ जाएगा। तो सेवेंटी फाइव रुपीज हमारा आ रहा है। तो इस तरीके से हम क्या करते हैं, हम प्रेजेंट वैल्यू कैसे निकाल रहे हैं, मैंने इस बार परसेंटेज से बताया, इसी को अभी हम क्या करेंगे बताए, एक ऑल्टरनेटिव वे में भी आपको मैं समझाऊंगा। अब देखो अभी तक मैंने जो भी चीज निकाला है उसको मैं आपके साथ करता हूँ। देखिए अब मुझे एक बात बताओ आप, जैसे यहां पर मैंने लिखा है कि जीरो ईयर में हंड्रेड परसेंट होता है, जीरो ईयर में क्या होता है, हंड्रेड परसेंट होता है। फर्स्ट ईयर में क्या होगा, अगर टेन परसेंट इंटरेस्ट है तो हंड्रेड टेन परसेंट होगा। क्या मैं हंड्रेड परसेंट को हंड्रेड बाई हंड्रेड नहीं लिख सकता? Hundred percent means what, hundred by hundred, यानी कितना आएगा, वन आएगा, है ना। और हंड्रेड टेन परसेंट मीन्स व्हाट कितना, hundred ten percent means hundred ten by hundred. Percent का मतलब क्या, पर सेंचुरी, पर हंड्रेड परसेंट का मतलब ही होता है पर हंड्रेड, पर सेंचुरी। तो हंड्रेड टेन डिवाइड बाई हंड्रेड आ गया, ये ये कितना आ गया, वन पॉइंट वन जीरो। आप इस प्रकार भी समझ सकते हो, मतलब मेरा कहना है आप हंड्रेड परसेंट को वन भी मान सकते हो। अगर आप बताओ आज आप वन रुपी लगाओगे, टेन परसेंट का इंटरेस्ट रेट है, तो एक साल के बाद आपको कितना मिलना चाहिए, वन पॉइंट वन जीरो मिलना चाहिए। तो अगर जीरो ईयर में हम वन ले तो फर्स्ट ईयर में क्या आएगा, वन पॉइंट वन जीरो आएगा। एक ये मैंने करा, यहां पर भी मैं आपको बताता हूँ, यहां पर मैंने क्या लिखा है, हंड्रेड परसेंट लिखा है, हंड्रेड एट परसेंट लिखा है। हंड्रेड परसेंट क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा, हंड्रेड बाई हंड्रेड यानी ये वन हो जाएगा। और इधर हंड्रेड एट परसेंट क्या हो जाएगा, हंड्रेड एट बाई हंड्रेड यानी ये वन पॉइंट जीरो एट हो जाएगा, वन, वन पॉइंट जीरो एट। ऑब्वियस सी बात है, अगर आज मैं वन रुपी लगाऊं, एक साल के बाद मुझे क्या चाहिए, वन रुपी चाहिए प्लस एट परसेंट का इंटरेस्ट चाहिए। वन प्लस एट परसेंट कितना आया, वन पॉइंट जीरो एट आया। सो वन पॉइंट जीरो एट मुझे फर्स्ट ईयर में चाहिएगा। फिर आगे इस वाले में भी देखते हैं, यहाँ पर हमने थर्टीन परसेंट का इंटरेस्ट रखा है, ये हंड्रेड परसेंट क्या होगा, हंड्रेड बाई हंड्रेड होगा, यानी ये वन आ जाएगा। और इधर आपका फर्स्ट ईयर में कितना है, ऑब्वियसली बात है हंड्रेड थर्टीन परसेंट होगा ये। हंड्रेड थर्टीन परसेंट क्या होगा, वन वन थ्री बाई हंड्रेड, यानी वन पॉइंट वन थ्री हो जाएगा ये। तो वन पॉइंट वन थ्री आया हमारा। ऑब्वियसली बात है, एक रुपया अगर आप इन्वेस्ट करोगे तो एक साल के बाद आपको कितना चाहिएगा, वन प्लस थर्टीन परसेंट, यानी वन पॉइंट वन थ्री चाहिएगा आपको यहाँ पर। सिंपल सी बात है, ये तो एकदम अच्छे से समझ में आ रहा है हमें। अब आगे अगर आप देखो, अब मुझे एक बात बताओ, मैं यहाँ पर इसको इस तरीके से भी कर सकता हूँ, ठीक है, इसको मैं ऐसे भी तो लिख सकता हूँ, और सेवेंटी फाइव डिवाइडेड वन पॉइंट वन थ्री। आप देखो सेवेंटी फाइव को डिवाइड बाय हंड्रेड थर्टीन परसेंट करोगे, क्या आंसर आ रहा है, seventy five divide by hundred thirteen percent करोगे सिक्सटी सिक्स पॉइंट थ्री सेवन आ रहा है, और या फिर सेवेंटी फाइव डिवाइडेड बाई वन पॉइंट वन थ्री करोगे तो भी वही आएगा, सिक्सटी सिक्स पॉइंट थ्री सेवन आएगा। आई थिंक ये भी क्लियर एकदम अच्छे से। तो इससे रिलेटेड भी एक दो एग्जाम्पल और हम कर लेते हैं ताकि हमें और क्लैरिटी मिल जाए। इंटरेस्ट रेट मान लो नाइन परसेंट है, जीरो ईयर फर्स्ट ईयर, तो नाइन परसेंट है, इसको मैं वन रुपी मानता हूँ यहाँ पर। इस बार हंड्रेड परसेंट नहीं लेता हूँ, हंड्रेड परसेंट मतलब ही हंड्रेड बाई हंड्रेड वन होता है। अगर वन रुपी जीरो ईयर में लगाएंगे, आप मुझे बताइए फर्स्ट ईयर में हमें कितना चाहिएगा, one plus nine percent, one rupee लगाएंगे नाइन परसेंट इंटरेस्ट के साथ साथ हमें क्या चाहिएगा, वन पॉइंट जीरो नाइन चाहिएगा। अभी कुछ भी नोट डाउन नहीं करना उद्धव जी, अभी सिर्फ ध्यान दीजिए, स्क्रीन पे ध्यान दीजिए, कुछ भी नोट डाउन मत कीजिए, सब दिमाग में नोट डाउन करना अभी आपको। तो वन पॉइंट जीरो नाइन हमारा आएगा, ये हमें पता चल गया। अब आप देखो, अगर मान लो फॉर एग्जाम्पल फर्स्ट ईयर में मुझे मिलेगा हंड्रेड फोर्टी फाइव, फर्स्ट ईयर की वैल्यू हंड्रेड फोर्टी फाइव है, तो आप मुझे बताओ पार्टिसिपेट करके आज जीरो ईयर की वैल्यू क्या होगी। मैं वन फोर्टी फाइव को कैसे कैसे लिख सकता हूँ? एक तो आप बोलोगे सर one forty five divide by hundred nine percent भी कर सकते हो, one forty five equivalent to hundred nine percent है, पर वो नहीं करते हुए हम वन पॉइंट जीरो नाइन कर देंगे, one forty five divide by one point zero nine. और वो भी बताऊंगा, देखो वन फोर्टी फाइव क्या है, वन पॉइंट जीरो नाइन है, क्योंकि वन फोर्टी फाइव के अंदर वन का प्रिंसिपल भी और नाइन परसेंट इंटरेस्ट भी है, यानी ये वन पॉइंट जीरो नाइन है। तो वन की वैल्यू क्या होगी, one forty five divided one point zero nine कर दीजिए आप, ये आएगा hundred thirty three point zero three, one thirty three point zero three आपकी आज की वैल्यू हो जाएगी, वन थर्टी थ्री पॉइंट जीरो थ्री। अब एक बात बताओ, मैं इसको ऐसे भी तो लिख सकता था, one forty five into one by one point zero nine, बात तो एक ही है। आप मुझे बताइए one forty five divide by one point zero nine लिखो या फिर one forty five into one by one point zero nine लिखो, बात तो एक ही है, क्या फर्क है इसमें आप बताओ मुझे, दोनों तो सेम ही चीज हो गया। अब अगर मैं इस प्रकार लिखता हूं तो आप बताइए मैं वन डिवाइड बाय one point zero nine अगर करूं तो क्या आएगा, वन डिवाइडेड वन पॉइंट जीरो nine क्या आएगा, देखो point nine one seven four three आ रहा है, पांच डिजिट अगर हम लेते हैं, मतलब मैंने क्या किया, मैंने one forty five divide by one point zero nine करने पर भी आंसर आता है।
बट हम क्या करें, इसका पीवी फैक्टर बना ले रहे क्योंकि बहुत जगह ऐसे पीवी फैक्टर का इस्तेमाल करता है, तो वो भी आपको सीखना जरूरी है। वो कुछ नहीं, लॉजिक है यहाँ पर। तो आप देखो 145 को मैंने क्या किया, मैंने बोला वन रुपी का प्रेजेंट वैल्यू क्या होगा वो हम निकाल ले रहे हैं। मतलब हम बोल रहे हैं कि अगर फर्स्ट ईयर में वन रुपी है तो उसकी प्रेजेंट वैल्यू क्या होगी, 1.09 से डिवाइड कर दो, तो 1 डिवाइडेड 1.09 की वैल्यू क्या आ रही है, 1.91743। तो अब देखिए आप यहाँ पर क्या लिखोगे, 145 इंटू point nine one seven four three. आप ऐसे भी करोगे आंसर तो आपका 133.03 ही आने वाला है। इसी को हम कहते हैं पीवी फैक्टर। जिस पीवी फैक्टर का इस्तेमाल करते हैं इसी को हम पीवी फैक्टर, यानी कहने का मतलब आप क्या-क्या कर सकते हो यहाँ पर, मैंने ये समझाया। आप 145 को 109% से डिवाइड करोगे आंसर आएगा, या फिर आप 145 को 1.09 से डिवाइड करोगे आंसर आएगा, या फिर आप 145 को 0.91743 से मल्टीप्लाई करोगे आंसर आएगा आपका। ये आपका पीवी फैक्टर आ गया। इसका मतलब ये कि मान लो फॉर एग्जांपल फर्स्ट ईयर में अगर एक रुपया है, मान लो जैसे जीरो ईयर लेता हूँ यहाँ पर और यहाँ पर फर्स्ट ईयर लेता हूँ, मान लो फर्स्ट ईयर में वन रुपया है, ये आपका वन है, यहाँ पर 1.09 है। अगर कोई आपसे कहे कि फर्स्ट ईयर में आपको वन रुपी देगा तो उसकी प्रेजेंट वैल्यू आज कितनी होगी, हम क्या करेंगे वन डिवाइडेड 1.09 लिख दो, या फिर one divided hundred nine percent, one divided one point zero nine, ये आएगा point nine one seven four three, और कुछ भी नहीं है। यानी क्या ये चीज़ से आप सहमत हो? आप ऐसे भी कर सकते हो, आप ऐसे भी कर सकते हो, या फिर आप ऐसे भी कर सकते हो, ये और कुछ नहीं है। आप वन डिवाइड बाय 1.09 जो मैंने आपको यहाँ पर समझाया था ये वही है और कुछ भी नहीं है। ये देखिए ये जो मैंने यहाँ पर लिखा है ना, ये वही है और कुछ नहीं है। तो अब आई थिंक आपको पीवी फैक्टर अच्छा खासा समझ में आया। बस मुझे ये बता दो आप यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं बेसिकली, अगर हम फ्यूचर में जाएंगे हमें इंटरेस्ट चढ़ाना है, अगर हम प्रेजेंट में आएंगे हमें इंटरेस्ट निकालना है। जैसे अब मैं इसके लिए भी आपको एग्जांपल देता हूँ, जैसे इंटरेस्ट रेट मान लो 14%, मान लो हम जीरो ईयर में है, ये फर्स्ट ईयर है, ये सेकंड ईयर है, ये थर्ड ईयर। मान लो मैंने क्या किया, मैंने 450 रुपीज़ इन्वेस्ट किया जीरो ईयर, 14% का इंटरेस्ट होगा। तो आप मुझे बताइए एक बार कि फर्स्ट ईयर में इसकी वैल्यू क्या होगी। जीरो ईयर से फर्स्ट ईयर में अगर हम जाएंगे तो इंटरेस्ट निकालेंगे कि चढ़ाएंगे? ऑब्वियस सी बात है हम इंटरेस्ट चढ़ाएंगे। आप बताइए 450 में मुझे इंटरेस्ट चढ़ाना है कितना, 14%। मैं ऐसे लिख सकता हूँ 450 प्लस 14% ऑफ 450।
या फिर और मैं ऐसे भी तो लिख सकता हूँ four fifty into one point one four. कैसे लिखा मैंने? मैंने बोला जीरो ईयर में वैल्यू वन है तो फर्स्ट ईयर में वैल्यू क्या होगी, one plus fourteen percent one point one four. यानी एक बात मुझे बताओ, अगर मैं सिर्फ वन रुपी इन्वेस्ट करूंगा जीरो ईयर में, सिर्फ वन रुपी जीरो ईयर में इन्वेस्ट करूंगा तो फर्स्ट ईयर में मुझे कितना मिलना चाहिए, one rupee plus fourteen percent interest, one point one four मिलना चाहिए। तो मुझे पता है वन रुपी अगर मैं इन्वेस्ट करूंगा तो मुझे वन पॉइंट वन फोर मिलेगा, तो फोर फिफ्टी इन्वेस्ट करने से कितना मिलना चाहिए, four fifty into one point one four, बात खत्म। तो ये और कुछ नहीं, ये कहना चाहता है आपने एक रुपए की वैल्यू निकाल ली, आपने कहा फर्स्ट ईयर में वन रुपी बनेगा वन पॉइंट वन फोर, तो फोर फिफ्टी कितना बनेगा, four fifty into one point one four. तो इस प्रकार हम क्या करेंगे, ये वाला हम लिखने की हैबिट डालेंगे। हम ऐसे भी कर सकते हैं, पर आपको मुझे हैबिट डालाना इस प्रकार लिखने की। आप ये देख लो वन रुपी कितना बनेगा, वन रुपी बनेगा वन पॉइंट वन फोर, तो फोर फिफ्टी कितना बनेगा, four fifty into one point one four कितना आ रहा है, four fifty into one point one four. अच्छा ठीक है, फाइव फिफ्टी, फाइव हंड्रेड थर्टीन आएगा, ये फाइव हंड्रेड थर्टीन आ जाएगा। अब मुझे एक बात बताओ, सेकेंड ईयर की अगर हम बात करें, सेकेंड ईयर में मुझे कितना मिलना चाहिए? ऑब्वियसली बात है फर्स्ट ईयर में फाइव हंड्रेड थर्टीन है तो सेकेंड ईयर में कितना होना चाहिए, सेकेंड ईयर में फाइव हंड्रेड थर्टीन में फोर्टीन परसेंट इंटरेस्ट मिलना चाहिए। तो मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ, मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ five hundred thirteen plus fourteen percent, पर मैं ऐसे नहीं लिखते हुए मैं ऐसे लिखूंगा five hundred thirteen into one point one four, कितना आएगा, क्योंकि फर्स्ट ईयर की वैल्यू फाइव हंड्रेड थर्टीन है, उसमें मुझे इंटरेस्ट चढ़ाना है वन पॉइंट वन फोर का, फाइव एट्टी फोर पॉइंट एट टू। अब एक बात बताओ, इसी सेम क्वेश्चन में मान लो जीरो ईयर है, हमें जीरो ईयर से सीधा सेकेंड ईयर की वैल्यू निकालनी है। जैसे जीरो ईयर में वैल्यू फोर फिफ्टी है, ये आपका वन है, तो सेकेंड ईयर में वन पॉइंट वन फोर नहीं होगा, वन पॉइंट वन फोर का दो बार हो जाएगा। मतलब मेरा कहने का मतलब ये है कि सेकेंड ईयर में आप क्या करोगे, फोर फिफ्टी में आप एक साल का वन पॉइंट वन फोर इंटरेस्ट चढ़ाओगे और जो क्यूमुलेटिव वैल्यू आएगा उसमें फिर से आपको वन पॉइंट वन फोर का इंटरेस्ट चढ़ाना पड़ेगा। तो दो बार आपको इंटरेस्ट चढ़ाना पड़ेगा, जिसको हम ऐसे भी लिखते हैं और या फिर four fifty into one point one four square, मतलब दो बार करेंगे, इंटरेस्ट को दो बार चढ़ाएंगे, फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर, और ये कंपाउंडिंग इफेक्ट होगा, इंटरेस्ट पे इंटरेस्ट चढ़ेगा। जैसे कि आपने क्या किया, फोर फिफ्टी इंटू one point one four कर दिया एक बार, तो आपका वैल्यू आ गया फाइव हंड्रेड थर्टीन, एक साल का इंटरेस्ट चढ़ गया। अब इस फाइव हंड्रेड थर्टीन में वापस हम वन पॉइंट वन फोर चढ़ाएंगे तब five eighty four point eight two आएगा। और अगर आपको इसमें देखना है, चेक करना है, तो आप चेक करके ऐसे भी कर सकते हो, four fifty plus fourteen percent of four fifty, ठीक है, प्लस फोर्टीन परसेंट ऑफ एंटायर आएगा आपका।
जैसे 450 में मैं 14% चढ़ाऊंगा, 513 आएगा। उस 513 में फिर मैं क्या करूंगा, 14% चढ़ाऊंगा, प्लस 14% 584.82 आ जाएगा, ये मेरा आ जाएगा। ये हमने समझ लिया। यानी कहने का मतलब कंक्लूजन अब हमारा क्या है, अभी बस रफ में अंडरस्टैंडिंग चल रहा है। कंक्लूजन हमारा क्या है, जीरो ईयर और फर्स्ट ईयर में हमारा कंक्लूजन इतना है कि जीरो ईयर में अगर 450 है और इंटरेस्ट रेट 14% है, तो यहाँ पर हम करेंगे 450 इंटू 1.14, डन, ये आ जाएगा 513। और अगर मैं लूँ जीरो ईयर फर्स्ट ईयर, मान लो फर्स्ट ईयर की वैल्यू दी हुई है 513, तो हम इससे जीरो ईयर की भी वैल्यू निकाल सकते हैं। 513 में इंटरेस्ट भी छिपा होगा, डिवाइड बाय 114% करो या 1.14 करो, डिवाइड बाय 1.14 करोगे तो 450 आ जाएगा यहाँ पर। और यहाँ पर हमने क्या किया, यहाँ पर हमने 450 इंटू 1.14, मतलब जब आप इंटरेस्ट चढ़ाओगे जीरो ईयर से फ्यूचर ईयर में जाओगे, जब आप फ्यूचर ईयर में इंटरेस्ट चढ़ाओगे तो मल्टीप्लाई कर दोगे, इंटरेस्ट चढ़ाना मल्टीप्लाई करना मतलब इंटरेस्ट चढ़ा देना। और जब आप फर्स्ट ईयर से बैक में आओगे, प्रेजेंट वैल्यू में आओगे, बैक में आओगे, आप डिवाइड कर दोगे, बात खत्म यहाँ पर। तो अब अगर आप मेरे साथ पार्टिसिपेट करोगे, अब हम लोग टेस्ट करेंगे आपका नॉलेज, आपने क्या सीखा अभी। जैसे मान लो फॉर एग्जांपल अभी आप थर्ड ईयर में हो और ये फोर्थ ईयर है, मान लीजिए फॉर एग्जांपल फोर्थ ईयर में हमारा, हमें पैसे मिलेंगे 295, इंटरेस्ट रेट है 7%। आप मुझे बताइए थर्ड ईयर की वैल्यू क्या होगी। आप मुझे बताइए अगर फोर्थ ईयर में आपको 295 मिलेगा, थर्ड ईयर की वैल्यू क्या होगी मुझे बताइए। क्या आप प्रेजेंट में खींचोगे? यस, आप प्रेजेंट में खींचोगे। क्या ये 295 के अंदर इंटरेस्ट भी होगा? हाँ। कितने साल का इंटरेस्ट होगा ये भी मुझे बताइए, कितने साल का? फोर्थ ईयर से थर्ड ईयर में आना है, आप मुझे आंसर बताओ, सब के सब पार्टिसिपेट करके मुझे आंसर बताइए मेरा थर्ड ईयर में वैल्यू क्या होगा। ये जरूरी है, ये सब बेसिक आज एक घंटा डेढ़ घंटा मेरे साथ दे दोगे आपकी जिंदगी संवर जाएगी। आगे जाके afm बहुत इजी लगेगा आपको, मैं गारंटी देता हूँ बहुत इजी लगेगा। आंसर आना शुरू हो गया 275.70। क्या करेंगे हम इसको, मैं एकदम बेसिक से जा रहा हूँ, 295 डिवाइड बाय 1.07 करेंगे। हम बोलेंगे इसके अंदर 7% इंटरेस्ट भी है, मतलब ये जो है ये 1.07 है, अगर ये 1 है तो वो 1.07 है, मेरा आएगा 275.70। अब और थोड़ा सा इसको टफ बनाते हैं। मान लो सेकेंड ईयर में हम हैं और ये फिफ्थ ईयर है। अब बताओ फिफ्थ ईयर में अगर 295 है तो सेकेंड ईयर में क्या होगा? <coughs> सेकेंड ईयर में क्या होगा? फिफ्थ ईयर में अगर 295 है तो सेकेंड ईयर में क्या होगा? इंटरेस्ट सेम सेवन परसेंट का, सेवन परसेंट का इंटरेस्ट सेम होगा आपका। बताओ क्या होगा? इस बार भी मुझे आप पार्टिसिपेट करके बताइए, मुझे इंटरेस्ट चढ़ाना है कि निकालना है? मुझे निकालना है क्योंकि मुझे फिफ्थ ईयर से बैक जाना है, सेकेंड ईयर पे जाना है। कितने साल बैक जाना है? <coughs> एक सेकंड रुकिए, कितने साल बैक जाना है मुझे बताओ। एक बार रुक जाइए, वो निकल गया, मुझे कफ आ गया, खांसी हो गई है। एक बार रुको, हाँ, एक बार आप रुकिए, मुझे स्क्रीन को है ना फिर से ठीक करना, तो स्क्रीन काम नहीं कर, बस एक मिनट में हो जाएगा। <clears throat> तब तक आप मुझे आंसर दे दो। रुकिए, ठीक है अभी आई थिंक।
परफेक्ट है। आंसर दिया आप लोगों ने। 240.85 बच्चों का कहना है। तो देखिए सिंपल सी बात है, यहाँ पर हम करेंगे क्या, देखो आंसर सही है मेरे ख्याल से। देखो 295 को हमें डिवाइड करना पड़ेगा 1.07 से कितनी बार, तीन बार करना पड़ेगा। फिफ्थ ईयर से हमें जाना पड़ेगा सेकेंड ईयर पे, तो हमें तीन बार करना पड़ेगा टू दी पावर थ्री। मतलब आप 295 में से 1.07 अगर एक बार डिवाइड करोगे तो बताओ कब का आएगा, ये 275 कौन से ईयर का आएगा, ये फोर्थ ईयर का आएगा। जो आपको 275 दिख रहा है ना, ये फोर्थ ईयर का आएगा आपका, क्योंकि फिफ्थ ईयर से फोर्थ ईयर में पहुंचोगे, एक साल का इंटरेस्ट निकाला, फिर एक बार और डिवाइड कर दिया 1.07 से, तब थर्ड ईयर की वैल्यू आएगी 257, क्योंकि दो साल का इंटरेस्ट निकाला, फिफ्थ ईयर से दो साल का इंटरेस्ट निकालोगे तो थर्ड ईयर की वैल्यू आएगी। अगर एक बार और डिवाइड कर दोगे 1.07 से, तब जाके आपका सेकेंड ईयर का वैल्यू आएगा 240.80, ये वैल्यू आएगा मेरा। अब मुझे अब ये बता दो, अगर मान लो फॉर एग्जांपल हम जीरोथ ईयर पे होते और ये फिफ्थ ईयर होता, ठीक है, फिफ्थ ईयर में वैल्यू 295 होता, तो अब हम क्या करते हैं, हमें कितने साल इंटरेस्ट निकालना पड़ता था, पांच बार। फिफ्थ ईयर से जीरोथ ईयर में जाना, यानी पांच बार इंटरेस्ट निकालना होता। 295 को हम डिवाइड करते 1.07 टू दी पावर फाइव से, पांच साल का हम इंटरेस्ट निकालते हैं यहाँ पर। तो देखिए 295 आराम से सीखते हैं, डिवाइडेड 1.07, एक बार डिवाइड करूंगा फोर्थ ईयर का वैल्यू आएगा, फिर एक बार डिवाइड करूंगा मैं, एक साल का और इंटरेस्ट निकाल दिया मैंने डिवाइड करके, थर्ड ईयर का वैल्यू आ गया ये। फिर मैंने वापस से डिवाइड किया 1.07 से, ये तो सेकंड ईयर का वैल्यू आएगा 240.80। फिर मैं वापस से डिवाइड करूंगा 1.07 से, ये फर्स्ट ईयर का वैल्यू आएगा। वापस से मैं डिवाइड करूंगा 1.07 से, अब आएगा ये 210.33, ये मेरा आएगा जीरो ईयर का वैल्यू, ये मेरा जीरो ईयर का वैल्यू आएगा। तो आई थिंक अब आपने ये समझ लिया है कि हम क्या कर सकते हैं, हम फ्यूचर में वैल्यू में लेके जाएंगे तो मल्टीप्लाई करना होगा, हमें प्रेजेंट में आएंगे तो हमें डिवाइड करना होगा। तो चलिए अब आप सेल्फ करते जाना, मेरे से पहले सेल्फ करते जाना अब यहाँ पर, ठीक है। अगर जीरो ईयर में वैल्यू है 500 और इंटरेस्ट रेट है 18%, तो मुझे बताइए वैल्यू ऑफ फिफ्थ ईयर कितना होगा, या फिर वैल्यू ऑफ सिक्स्थ ईयर लेते हैं, सिक्स्थ ईयर की वैल्यू कितनी होगी। जीरो ईयर की वैल्यू 500 है, इंटरेस्ट रेट 18% है, तो सिक्स्थ ईयर की वैल्यू कितनी होगी। आप बोलोगे सर 500 में आप 18% चढ़ाओगे छः बार into one point one eight to the power six, छः बार 1.18 से मल्टीप्लाई करोगे तब आपसे आपका सिक्स्थ ईयर का आंसर आएगा। मुझे बताओ कितना आंसर आ रहा है। फिर अनादर एक और एग्जांपल लेते हैं।
सेकेंड ईयर की वैल्यू है फाइव हंड्रेड और इंटरेस्ट रेट है एटीन परसेंट। आपको अगर चाहिए वैल्यू सिक्स ईयर की वैल्यू चाहिए, इस बार क्या करोगे, फाइव हंड्रेड को एटीन परसेंट चढ़ाओगे उसमें वन पॉइंट वन एट। कितने बार, सेकेंड ईयर से मुझे सिक्स ईयर पे जाना है, चार बार होगा मेरा। एग्री करते हो या नहीं मुझे बता देना, फोर टाइम्स होगा, क्योंकि सेकंड से थर्ड फोर्थ फिफ्थ सिक्स, चार बार मुझे इंटरेस्ट चढ़ाना पड़ेगा। पहले वाले का आंसर भी बता दिया double one four three point eight seven, ये ये क्या, दूसरे वाले का भी मुझे आंसर बता दीजिए। थर्ड ईयर में मान लीजिए फॉर एग्जाम्पल फोर्थ ईयर की वैल्यू है फोर फिफ्टी, इंटरेस्ट रेट है three point five percent, interest rate कितना रखा है मैंने, थ्री पॉइंट फाइव परसेंट रखा है, तो वैल्यू ऑफ सेवेंथ ईयर कितना होगा, हम बोलेंगे फोर फिफ्टी में थ्री पॉइंट फाइव परसेंट का मतलब क्या, अगर वन रुपी में थ्री पॉइंट फाइव परसेंट इंटरेस्ट चढ़ा दो तो कितना आएगा मुझे बता दो। अगर हम वन रुपी में थ्री पॉइंट फाइव परसेंट इंटरेस्ट चढ़ा दे तो वन पॉइंट जीरो थ्री फाइव होगा। आप कर सकते हो, कभी भी फैक्टर निकालो और one plus three point five percent कर दो, आगे one point one point zero three five कितने बार मल्टीप्लाई होगा हमारा। फोर्थ ईयर से सेवेंथ ईयर पे जाना है, मतलब थ्री टाइम्स। आंसर दूसरे वाले का one three four nine point seven seven क्या नहीं, कुछ गड़बड़ हुआ है क्या, nine six nine point three nine है क्या, nine six nine point three seven है क्या, चलो थ्री एट थ्री सेवन लिख दिया मैंने। अब नेक्स्ट वाला बताइए मुझे कितना आएगा, four ninety eight point nine two क्या, आप लोग के बताने के हिसाब से लिख रहा हूँ, गलत आप लोग हो सकते हो, मुझे मत बोलना, ठीक है। मैंने जो आप लोगों ने बताया मैंने लिख लिया, मैंने कैलकुलेट नहीं किया। अब आगे और लेते, तीन चार और लिख के छोड़ देते, ताकि अब हमारा प्रेजेंट वैल्यू पूरा हमारा क्या हो, एकदम अच्छे से पूरा का पूरा प्रेजेंट वैल्यू हमारा क्लियर हो जाएगा। फिर अब देखो, अब लेता हूँ मैं फिफ्थ ईयर की वैल्यू है मान लो सिक्स फिफ्टी, इंटरेस्ट रेट है फाइव पॉइंट फाइव परसेंटेज, हमें निकालना है value of first year. First year की फिफ्थ ईयर से फर्स्ट ईयर की वैल्यू में आना है हमें, कितने साल बैक आना हमें, चार साल बैक आना हमें, फोर इयर्स बैक आना है। तो सिक्स फिफ्टी डिवाइड करूंगा इस पर, क्योंकि इंटरेस्ट निकालना है मुझे, डिवाइड बाय one point zero five five, आप कर सकते हो one plus five point five percent, one plus five point five percent, one point zero five five आएगा। ये हमने कर लिया। यहाँ पर कितने बार बैक जाएंगे हम, चार बार बैक जाएंगे फिफ्थ ईयर से फर्स्ट ईयर पे, तो फोर टाइम्स अगर हम बैक जाएंगे तो आंसर कितना होगा मुझे बताइए। फिर फाइव, मान लो सेवेंथ ईयर, सेवेंथ ईयर की वैल्यू है नाइन हंड्रेड फिफ्टी, इंटरेस्ट रेट है नाइन पॉइंट सिक्स परसेंट, तो वैल्यू हमें चाहिए मान लो ऑफ थर्ड ईयर, या चलो सेकंड ईयर की value, second year, seventh year से सेकंड ईयर पे आना है, कितने साल बैक जाना है, पाँच साल बैक जाना है, फाइव ईयर्स बैक जाना है। नाइन फिफ्टी में से मैं इंटरेस्ट निकालूंगा नाइन पॉइंट सिक्स परसेंट करके। नाइन पॉइंट सिक्स परसेंट का फैक्टर क्या होगा, one plus nine point six percent one point zero nine six आएगा। अब चेक कर लेना कैलकुलेटर में, वन पॉइंट जीरो नाइन सिक्स से डिवाइड करूंगा, क्यों, क्योंकि इंटरेस्ट निकालना है मुझे। फ्यूचर से प्रेजेंट में आना, सेवन से सेकंड ईयर पे आना है, डेट मीन्स व्हाट, पाँच साल का इंटरेस्ट निकालना है मुझे। नाइन फिफ्टी डिवाइडेड बाई one point zero nine six कितना आ गया ये, eight sixty six point seven, sorry ये थोड़े पाँच साल बैक जाना है, कितना आएगा बता देना मुझे। तो दोनों का आंसर मुझे बता दो। एक तो आप लोगों ने बताया five twenty four point six nine बताया कि चार बार बैक करने के बाद five twenty four point six nine बताया, इसका भी मुझे बता दीजिए, इसका भी मुझे बता दीजिए, इसका वाला कितना आएगा सिक्स हंड्रेड पॉइंट सेवन टू, चलो लिख लेता हूँ। चलिए अब आई थिंक आप प्रेजेंट वैल्यू से वाकिफ हो गए एकदम अच्छी तरीके से। अब हम थोड़ा सा और अच्छा वाला एग्जाम्पल लेते हैं, कुछ अलग। जैसे मान लो फॉर एग्जाम्पल किसी बंदे ने आपको कहा है वो आपको फर्स्ट ईयर में फोर हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ देगा, सेकेंड ईयर में वो आपको टू हंड्रेड फिफ्टी देगा, थर्ड ईयर में वो आपको सिक्स हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ देगा और फोर्थ ईयर में वो आपको सेवन हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़। आपकी इंटरेस्ट रेट जो है, इंटरेस्ट रेट रिक्वायर रेट जो आपकी है, आपको रिक्वायर रेट आपको चाहिए ट्वेल्व परसेंट का, इंटरेस्ट रेट ट्वेल्व परसेंट, आपकी रिक्वायर रेट ट्वेल्व परसेंट। कोई मुझे बता सकते हैं कि मुझे आज जीरो ईयर में कितना पैसा देना चाहिए इन्वेस्ट करना? अगर मुझे फ्यूचर में ये कैश फ्लोस मिलने वाले हैं तो मुझे आज जीरो ईयर में प्रेजेंट में कितना पैसा लगाना चाहिए? तो आप क्या करोगे, वन बाय वन हम पहले देखेंगे फोर फिफ्टी की प्रेजेंट वैल्यू क्या होती है, कैसे निकालेंगे। फोर फिफ्टी डिवाइडेड बाय one point one two एक बार करेंगे, एक बार ही करेंगे, क्यों? क्योंकि फर्स्ट ईयर में ये वैल्यू है, मुझे जीरो ईयर की वैल्यू निकालनी है तो एक साल का इंटरेस्ट निकालना पड़ेगा। ट्वेल्व परसेंट का फैक्टर क्या बनेगा, वन रुपी बनेगा वन पॉइंट वन टू, तो एक बार वन पॉइंट वन टू से डिवाइड करूंगा मैं, फोर फिफ्टी डिवाइडेड one point one two, आप लोग ये बता दो कितना आ रहा है। ठीक है, खुद ठीक कर लेना सृष्टि जी, अगर कोई रॉन्ग है तो आप खुद से ठीक कर लेना, ठीक है। बताओ मुझे कितना आएगा प्रेजेंट में, प्रेजेंट में कितना आएगा, four hundred one point seven eight आएगा क्या? चलो four hundred one point seven eight आएगा। अगर मैं सही हूँ तो पांच ब्लॉक्स जो आ रहा है शायद वो मेरे फ्रेंड है, काफ़ी क्लोज मेरे भाई जैसे हैं, वही है तो मुझे बता देना, मुझे तो लगता है वही है।
तो पासा ब्लॉक्स लिखा हुआ है मेरे भाई, भाई है समझ लो मेरा, मुझे पता नहीं बट लग तो रहा है, ठीक है। चलो अच्छी बात है, आप इंटर उनका क्लियर हो गया तो फाइनल की शायद तैयारी करने लगे। चलिए तो अभी आप मुझे बताओ नेक्स्ट आपका सेकंड ईयर का क्या आएगा, सेकंड ईयर का हमारा क्या आएगा, सेकंड ईयर का क्या आएगा मुझे बता दो। सेकंड ईयर में हम क्या करेंगे, 250 को हम क्या करेंगे, 250 मैंने लिख दिया पहले। आप बताओ मैं अब सेकंड ईयर से जीरो ईयर में आना चाहता हूँ, कितने साल का इंटरेस्ट निकालूंगा, 2 साल का इंटरेस्ट निकालूंगा मैं। 1.12 टू दी पावर 2 करना पड़ेगा, दो बार डिवाइड करना पड़ेगा सेकंड ईयर से जीरो ईयर में आने के लिए, है ना। तो 250 डिवाइडेड 1.12 इक्वल इक्वल दो बार लगाऊंगा मैं, 199.30 आ रहा है, 199.30 ये आ गया मेरा। चलिए तो ये वाला भी आ गया। अब हम करते हैं नेक्स्ट थर्ड ईयर का, थर्ड ईयर का देखते हैं। तो थर्ड ईयर में आप क्या करोगे, सिक्स फिफ्टी रुपीज़ है जो थर्ड ईयर में मुझे मिलेगी, उसके लिए आज मैं कितना दे सकता हूँ जीरो ईयर में, मैं इसमें से 3 साल का इंटरेस्ट निकालूंगा। 650 में से 1.12 करके 3 बार डिवाइड करूंगा, 650 divided 1.12 equal equal equal, calculator में 3 बार इक्वल करोगे ऑटोमेटिकली 3 बार डिवाइड हो जाता है। ऐसे तो आप ऐसे करते ना, 650 डिवाइडेड 1.12 फिर इक्वल करते, जो वैल्यू आता फिर डिवाइड बाय 1.12 इक्वल, वो करने की जरूरत नहीं पड़ती है कैलकुलेटर में, सीधा आप इक्वल इक्वल करोगे, मतलब आप रिपीट करो डिवाइड को, तो अपने आप ही आ जाएगा आपका 462.66 आ रहा है। चलिए 462.66 आ रहा है। फिर नेक्स्ट वापस से 750 जो हमारा है, इसको भी हम क्या करें, इसे कितने साल का इंटरेस्ट निकालेंगे, 4 साल का, 1.12 to the power 4, 750 divided 1.12, 1 2 3 4, 476.63, ये आ रहा है क्या, 476.63 आ रहा है हमारा, 64 ले लेते हैं, 476.64 ले लेते हैं हम यहाँ पर। तो आप बताइए, मतलब कहने का मतलब जो फ्यूचर में मुझे पैसा मिलेगा उसकी प्रेजेंट वैल्यू मेरी ये है, तो कितना आएगा इसका प्रेजेंट वैल्यू मुझे अब ये बता दीजिए, टोटल चारों का मिला के टोटल प्रेजेंट वैल्यू कितना आया है। हम इसको वेरीफाई भी करेंगे क्योंकि आज की क्लास में मैं कोई गिला शिकवा नहीं छोड़ना चाहता, मैं पूरा आपका दिमाग क्लियर कर दूंगा। ये क्लियर करने के बाद आगे जाके फाइनेंशियल रिपोर्टिंग में भी आपको काफी मदद मिलेगी, फाइनेंशियल रिपोर्टिंग में भी काफी मदद मिलेगी, इस बात की मैं गारंटी दे रहा हूँ। वहां पर भी हम फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स वगैरह ये सब पढ़ते हैं जहां पर इंटरेस्ट कंपोनेंट का बहुत बड़ा रोल होता है, तो फाइनेंशियल रिपोर्टिंग में भी बहुत हद तक मदद मिलेगी आपको। इसलिए मैं यहाँ पर एकदम क्लियर करना चाहता हूँ आपके सभी एस्पेक्ट, सभी प्रॉब्लम को। 1540.38 आया क्या? चलो 1540.38 हमारा आ गया आंसर यहाँ पर। तो डेट मीन्स व्हाट, इस एग्जांपल से मैं क्या समझ सकता हूँ कि मैं 1540.38 पैसा लगाऊंगा तो मेरी ट्वेल्व परसेंट की कमाई हो जाएगी, इतना पैसा मुझे मिलेगा, मेरी ट्वेल्व परसेंट की कमाई हो जाएगी। हम इसको हम वेरीफाई भी करते हैं। अब आप मुझे एक बात बताओ, मेरे साथ पार्टिसिपेट करना बंद मत करना, मुझे बताओ आपने मान लो अमाउंट आपने इन्वेस्ट कर दिया, आपने अमाउंट इन्वेस्ट कर दिया कितना, one five four zero point three eight. अब एक बात बताओ मुझे, आप खुद अगर होशियार हो, आप किस, आप अगर कहीं पर भी one five four zero point three eight invest करोगे, एक साल के बाद आपको कितना चाहिएगा? <clears throat> एक साल के बाद क्या आपको one five four zero point three eight तो चाहिएगा ही, क्या साथ में आपको इंटरेस्ट नहीं चाहिएगा एक साल का? आपने जितना अमाउंट इन्वेस्ट किया है उस पर आपको इंटरेस्ट भी तो चाहिएगा। कितना इंटरेस्ट चाहिएगा? One five four zero point three eight पे इतना पैसा लगाया, इसका ट्वेल्व परसेंट मुझे इंटरेस्ट चाहिएगा, इंटू ट्वेल्व परसेंट कर दिया, one eighty four point eight five ले लेते हैं। क्या मुझे one eighty four point eight five का इंटरेस्ट भी चाहिएगा? यस, ये मेरा क्या हो गया, ये मेरा इंटरेस्ट हो गया। तो टोटल अमाउंट मुझे कितना चाहिएगा एक साल के बाद, टोटल मुझे कितना मिलना चाहिए? मैं बोलूंगा देख, मैंने ये प्रिंसिपल पैसा इन्वेस्ट किया, ये मुझे चाहिए एक साल के बाद, और साथ में मुझे इंटरेस्ट अमाउंट भी चाहिए एक साल के बाद, तो टोटल मुझे पैसा कितना चाहिए, one seven two five point two two चाहिए, या फिर टू थ्री लिख देते, कोई दिक्कत नहीं है। ये मुझे पैसा चाहिए। क्या मुझे फर्स्ट ईयर में कोई पैसा मिलेगा? बताओ, क्या मुझे फर्स्ट ईयर में इतना तो मुझे टोटल पैसा चाहिए, इतना मेरा ड्यू अमाउंट है, मुझे क्या फर्स्ट ईयर में पैसा मिलेगा? यस, फोर फिफ्टी रुपीज मुझे मिलेगा फर्स्ट ईयर में, तो फोर फिफ्टी रुपीज तो मेरा रिसीव हो जाएगा फर्स्ट ईयर में। तो अमाउंट ड्यू कितना बचेगा बता दो, अमाउंट ड्यू कितना बचेगा, अमाउंट ड्यू कितना होगा? ये प्रिंसिपल है, ये रिसीव्ड हुआ आपको, और amount due first year end में हमारा अमाउंट ड्यू कितना होगा ये मुझे बताइए फटाफट से, जल्दी से। हम यहाँ पर लेट नहीं करेंगे, हम थोड़ा तेजी से आगे बढ़ेंगे। ये चीज़ आप सीख गए। One two seven five point two three, one two seven five point two three होगा हमारा, ये अमाउंट ड्यू होगा। चलिए फर्स्ट ईयर की कहानी खत्म। अब मुझे सेकेंड ईयर में बताओ, सेकेंड ईयर में मेरा प्रिंसिपल अमाउंट जो ड्यू था one two seven five point two three था, तो ये तो इसी में तो मुझे इंटरेस्ट चाहिएगा, इतना पैसा मेरा ड्यू है, तो ये मेरा प्रिंसिपल अमाउंट ड्यू था one two seven five point two three first year के एंड में। तो सेकेंड ईयर में मैं ये पैसा मांगूंगा और इस पे मैं क्या मांगूंगा, इंटरेस्ट भी मांगूंगा। इस पे कितना इंटरेस्ट मांगूंगा, ट्वेल्व परसेंट का, one fifty three point zero three, इतना मुझे इंटरेस्ट चाहिएगा। तो मेरा टोटल अमाउंट मुझे कितना चाहिएगा, one fifty three point zero three को जोड़ दिया यहाँ पर, जोड़ दिया तो टोटल अमाउंट कितना चाहिएगा? One twenty seven, one two seven five point two three plus one fifty three मुझे बता दो, one four two eight point two six. पैसा मिला कुछ? यस, टू फिफ्टी रुपीज़ मिल गया, टू फिफ्टी रुपीज़ मिल गया। तो अब मेरा अमाउंट ड्यू कितना रहेगा? यस, मैंने इंटरेस्ट डाल दिया। अब मुझे बता दो अमाउंट ड्यू कितना रहेगा? Fourteen hundred, twelve hundred, eleven hundred seventy eight point two six होगा आई थिंक, eleven seventy eight point two six होगा मेरे ख्याल से। एक बार आप वेरीफाई कर देना, ठीक है। सेकेंड ईयर में मेरा इतना ड्यू रहेगा, एक बार वेरीफाई कर दो मुझे आप। थर्ड ईयर की बात करते हैं। यस, थर्ड ईयर में one one seven eight point two six पे इंटरेस्ट चढ़ाओगे आप, one one seven eight point two six पे कितना? Twelve percent, one forty one point three nine ये इंटरेस्ट चढ़ाएंगे हम यहाँ पर। तो टोटल अमाउंट कितना ड्यू रहेगा, और उस टोटल अमाउंट ड्यू में मुझे पैसा मिल जाएगा six fifty rupees. Double one seven eight point two six perfect है, उसमें मैं इंटरेस्ट चढ़ा दूंगा ट्वेल्व परसेंट, जो मुझे ट्वेल्व परसेंट इंटरेस्ट मिलना चाहिए। मैंने पैसा जो इन्वेस्ट किया ट्वेल्व परसेंट इंटरेस्ट के लिए किया, तो वो पैसा मुझे मिलना चाहिए, और फिर मैं माइनस कर दूंगा सिक्स फिफ्टी रुपीज़, तो मेरा कितना आएगा? One forty one point three nine तो निकाल लिया हमने। अब आप मुझे फटाफट बताइए कैलकुलेट, थोड़ा स्पीड बनाओ अपना। One three one nine point six five, थोड़ा स्पीड बढ़ाइए अपना। तो सिक्स फिफ्टी माइनस कर देंगे अगर इसमें से, तो seven hundred, six hundred sixty nine point six five होगा I think, six hundred sixty nine point six five होगा। अब फोर्थ ईयर पे six sixty nine point six five, इस पे इंटरेस्ट चढ़ाएंगे हम एट्टी पॉइंट थ्री सिक्स, इस पे इंटरेस्ट चढ़ा दिया एट्टी पॉइंट थ्री सिक्स का। टोटल अमाउंट मेरे ख्याल से राउंडेड ऑफ अगर आप करोगे तो आप देख लो सिक्स सेवेंटी या सेवन फिफ्टी ही आएगा आपका, और सेवन फिफ्टी रुपीज़ हमें मिल जाएगा। आप देख लीजिए ये लास्ट में नील हो जाता। तो वही तो मैंने वेरीफाई करना था कि देखो लास्ट में मेरा जितना पैसा मुझे मिलना चाहिए लास्ट में मिल जाएगा, इंक्लूडिंग इंटरेस्ट मुझे सेवन फिफ्टी मिलना चाहिए, सेवन फिफ्टी मुझे मिल जाएगा। बात खत्म, किस्सा खत्म, कहानी खत्म, और हमारे ये पूरा का पूरा वेरीफाई हो गया। तो इससे मैंने वेरीफाई करके दिखाया कि अगर ये पैसा फ्यूचर में आपको मिलेगा तो आज आप इतना पैसा इन्वेस्ट कर सकते हो। प्रेजेंट वैल्यू से भी समझा दिया, फ्यूचर की वैल्यू को भी मैंने तोड़ के समझा दिया। बताओ क्या ये एस्पेक्ट्स भी क्या हमारा एकदम अच्छे से क्लियर हो गया? जी हाँ, मुझे लगता है ये पूरा एकदम अच्छे से आपको क्लियर हो चुका है। एक बार मुझे अब हरी झंडी दे दो कि सर अभी तक जो भी आपने पढ़ाया वो सब कुछ हमें एकदम अच्छे से समझ में आ रहा है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब मैं और अनदर एग्जांपल लेता हूँ, मैं कुछ कुछ चीज़ें आज ही क्लियर करके भेजूंगा मैं आपको।
ताकि फिर हम Advanced Capital Budgeting जब हम स्टार्ट करेंगे तो मुझे बेसिक्स में टाइम नहीं लगाना पड़ेगा, मैं मेन मुद्दे पे आ पाऊंगा वहाँ। तो देखिए अनदर एग्जाम्पल मैं एक और लेता हूँ आपके साथ, zero year, first year, second year, third year, fourth year, fifth year. Yes, एकदम क्लियर है। तो अब मुझे एक बात और बताओ, आप, आप एक बात बताओ मुझे, मान लो फॉर एग्जांपल आपको हर साल एट फिफ्टी रुपीज़ मिलेगा, मान पाँच साल तक हर साल एट फिफ्टी रुपीज़ मिलेगा और इंटरेस्ट रेट है मान लीजिए ट्वेल्व परसेंट ही इंटरेस्ट रेट मान लो। तो अब क्या करोगे आप, बोलोगे सर इस एट फिफ्टी को हम ट्वेल्व परसेंट से खींचेंगे एक बार, यानी एट फिफ्टी डिवाइडेड वन पॉइंट वन टू एक बार करेंगे, इस एट फिफ्टी को डिवाइडेड वन पॉइंट वन टू दो बार करेंगे, इसको तीन बार करेंगे, इसको चार बार करेंगे, इसको पांच बार करेंगे। जी हाँ, जरूर से आंसर आएगा, जरूर से आंसर आएगा। मतलब कहने का मतलब, चलो आपका कहने का मतलब ये रहेगा सर ये एट फिफ्टी जो है ना इसको आप डिवाइड बाई वन पॉइंट वन टू एक बार कीजिए, ये वाला जो है ना इसको एट फिफ्टी डिवाइड बाई वन पॉइंट वन टू दो बार कीजिए आप। पर इसका मैं शॉर्टकट आपको बताऊंगा। इसको बोलोगे सर ये जो एट फिफ्टी है इसको डिवाइडेड वन पॉइंट वन टू तीन बार कीजिए। फिर आप बोलोगे सर ये वाला जो एट फिफ्टी है इसको आप डिवाइडेड वन पॉइंट वन टू से चार बार करोगे। फिर ये जो एट फिफ्टी है इसको आप डिवाइड करोगे वन पॉइंट वन टू से पाँच बार। ऐसा करने पर आपका आंसर आएगा। चलो एक काम करते, लिख भी लेते हैं इसका आंसर। एट फिफ्टी डिवाइडेड वन पॉइंट वन टू करूंगा, पहले वाला आएगा सेवन फिफ्टी एट पॉइंट नाइन थ्री, इसी में इक्वल दबा दूंगा क्योंकि सेम अमाउंट है एट फिफ्टी, इसी में इक्वल दबा दिया तो दूसरे वाला भी आ जाएगा। एक बार और इक्वल दबा दिया, दो बार इक्वल हो गया, मतलब six seventy seven point six two six one ले लिया, सिक्स सेवेंटी सेवन पॉइंट सिक्स वन, दो बार डिवाइड हुआ है वही है। फिर एक बार और इक्वल दबाया, तीन बार डिवाइड हो गया, सिक्स जीरो फाइव पॉइंट जीरो वन, क्योंकि अमाउंट सेम है ना, एट फिफ्टी, एट फिफ्टी, एट फिफ्टी। एक बार और इक्वल दबा दिया फाइव फोर्टी पॉइंट वन नाइन, है ना। फिर एक बार और इक्वल दबा दिया फोर एट्टी टू पॉइंट थ्री वन, ये मेरा आंसर आ गया, ये मेरा आंसर आ गया। बताओ कितना आ रहा है।
लेकिन इसको हम ऐसे भी करेंगे और एक तरीका वो भी मैं आपको बताऊँ, ऐसे भी कर सकते हैं, एक और तरीका मैं आपको बताऊंगा। ये तो एकदम ऐसे हमने कर लिया कैलकुलेटर में, एक एक करके हमने वैल्यू निकाला, पर उसकी ज़रूरत नहीं, उसकी आवश्यकता नहीं है। कैलकुलेटर का मैं शॉर्टकट बताऊंगा जो आपको एग्जाम में करना है। मैं उसके लिए एक बार कैलकुलेटर अगले रूम से मंगवा लेता हूँ। सर मैंने आपका A C A final A F M purchase किया, I like your teaching style, all concept clear, पर कोई डाउट आप व्हाट्सएप। ठीक है संदीप जी, आप, आप मैं, वो मुझे कैलकुलेटर ला के दो ना उस रूम में। कोई नहीं, इन दिनों बीच में मैं संदीप जी बिजी था, पर मैं आगे रिप्लाई करूंगा व्हाट्सएप का, या फिर आप मुझे कॉल भी कर सकते हो, मैंने नंबर दिया हुआ है सभी को, और मैं यूजुअली कॉल्स उठाता भी हूँ, टेंशन की कोई बात नहीं है। ठीक है संदीप जी, मुझे कॉल भी कर सकते हो। चलो तो यहाँ पर कितना है, three zero six four point zero six. बहुत ज़्यादा मैसेजेस आते हैं ना कई बार तो रिप्लाई नहीं कर पाता। Three zero six point, three zero six four point zero six ये आया, परफेक्ट। तो ये हमारा आ चुका है यहाँ पर। कैलकुलेटर यही तो है, मैं ऐसे मंगवा रहा था। वीडियो क्वालिटी हमारी लो नहीं है, आपका इंटरनेट बफर कर रहा होगा इसलिए वीडियो क्वालिटी में प्रॉब्लम होगी। बाकियों को तो मेरे ख्याल से वीडियो क्वालिटी में प्रॉब्लम नहीं आ रही होगी, आपका इंटरनेट का प्रॉब्लम की वजह से ऐसा हो सकता है। तो अब देखिए मेरे हाथ में कैलकुलेटर है, मैं आपको ये कहना चाहता हूँ कि ये जो मैंने 850 क्या किया, मैं इसको अनादर तरीके से करना चाहूँगा। है, मिल गया, मिल गया। देखिए हमने क्या किया, पहले वाला 850 को 1.12 से डिवाइड किया, दूसरे वाला 850 को हमने 1.12 से दो बार डिवाइड किया, तीसरे वाला 850 को हमने क्या किया, 1.12 से तीन बार डिवाइड किया, फिर चौथे वाला 850 को हमने 1.12 से चार बार डिवाइड किया। मतलब कैलकुलेटर का शॉर्टकट बताने से पहले लॉजिक तो बताना है जी जो आपने स्कूल में मैथ्स में किया हुआ है। फिर पांचवे वाला 850 को आपने 1.12 टू दी पावर 5 से डिवाइड किया और आपका इससे आंसर आया 3064.06। इन सबको प्लस ही तो किया, क्योंकि आप द मोमेंट आप 1.12 से डिवाइड कर दोगे ये जीरो ईयर की वैल्यू होगी। इसको भी 1.12 से दो बार डिवाइड कर दोगे ये जीरो ईयर की वैल्यू आ जाएगी, क्योंकि ये फर्स्ट ईयर का वैल्यू है, इससे डिवाइड करने पर जीरो ईयर हो गया। ये सेकंड ईयर का वैल्यू है, दो बार डिवाइड करने पर जीरो ईयर का आ गया। ये थर्ड ईयर का 850 है, तीन बार डिवाइड करके जीरो ईयर का आ गया। तभी जीरो ईयर के वैल्यू आ जाएंगे और इन सबको प्रेजेंट जो भी आपका आएगा वैल्यू उसको आप प्लस करोगे, आपका आंसर आ जाएगा। आप मुझे बताइए स्कूल में आपने पढ़ा हुआ मैथ्स में इसमें कॉमन कुछ दिख रहा है? यस, 850 में कॉमन दिख रहा है। तो क्या जो 850 कॉमन दिख रहा है उसको हम बाहर नहीं कर सकते? हम 850 कॉमन को बाहर कर देते हैं और हम लिख देते हैं 850 की जगह 1 divided by 1.12 plus 1 divided by 1.12 to the power 2 plus one divided by one point one two to the power three plus one divide by one point one two to the power four plus one divide by one point one two to the power five. ये मैंने कर दिया, मतलब मैंने एट फिफ्टी कॉमन को बाहर कर दिया और इन सब का समेशन कर देंगे। यही समेशन को हम कैलकुलेटर में निकालते हैं, यही समेशन को, ये एन्युटी फैक्टर का पीवी आ जाता है आपका। आप देखिए ये हम कैसे निकालेंगे। तो अब देखो आप यहाँ पर मुझे क्या करना चाहिए, मैं सीधा 850 जो है इसका मैं सम वैल्यू निकाल लूंगा, क्या है, कैसे करेंगे कैलकुलेटर में। देखो पहले वाला क्या one divided one point one two, calculator में मेरे साथ पार्टिसिपेट कीजिए, मेरे साथ कीजिए। कैलकुलेटर में लिखिए वन डिवाइडेड one point one two, आप इक्वल करोगे आपका आंसर आएगा पहले वाले का point eight nine two eight five. चलो मैं लिख भी देता हूँ एक बार, point eight nine two eight five मेरा पहले वाला है। पांच डिजिट ले रहा हूँ, हालांकि एग्जाम में हम तीन या चार डिजिट ले, पांच डिजिट मैंने यहाँ पर लिख दिया जानबूझ के पहले वाले का। फिर एक बार और इक्वल दबा दूंगा तो मेरा आएगा point seven nine seven one nine, seven one nine. फिर एक बार और इक्वल दबा दूंगा point seven double one seven eight आएगा, तीसरे वाला आ गया। फिर एक बार और इक्वल दबा दूंगा point six three double five two आ जाएगा चौथे वाला। फिर एक बार और इक्वल दबा दिया point five six seven four three लिख दिया मैंने। इसका जो भी वैल्यू आएगा उसको टोटल करके 850 से मल्टीप्लाई कर देंगे, बात खत्म। अब कैलकुलेटर में फिर से करो, चलो ये तो मैंने वैल्यू लिखा, कैलकुलेटर में हम फिर से क्या करेंगे, देखो one divided one point one two, one divided one point one two मेरे साथ करो कैलकुलेटर, one divided one point one two equal किया, एम प्लस पे छोड़ दो आप, क्योंकि इन सबको प्लस करना है हमें। इन सबको प्लस करने के लिए हमें क्या जरूरत पड़ेगा, एम प्लस का इस्तेमाल करेंगे। तो मैंने क्या किया, one divided one point one two equal M plus पे छोड़ दिया। फिर दूसरा इक्वल दबाए, ये वैल्यू आएगा आपके कैलकुलेटर में देख लो, एम प्लस पे छोड़ दो। फिर तीसरा इक्वल दबाओगे आपका ये वैल्यू आएगा, है ना, एम प्लस पे छोड़ दो। फिर चौथे बार इक्वल दबाओगे ये वाला वैल्यू आएगा, आप देख लो, एम प्लस पे छोड़ दो। फिर पांचवा इक्वल दबाओगे ये वाला वैल्यू आएगा, एम प्लस दबा दो। एम प्लस में बार बार दबा रहा क्यों, सब ताकि सबको प्लस कर सकूं मैं। फिर एम प्लस सॉरी एम प्लस दबाया हुआ था मैंने, एम आर सी कर दिया। एम आर सी करने पर पता है मेरा कितना है, point three six three point six zero four double seven आया, three point six zero four double seven आया। तो इसको मैं अब एट फिफ्टी से मल्टीप्लाई कर देता हूँ, मेरा आ गया three zero six four point zero six.
तो ये तो मैंने लेंथी प्रोसेस में आपको बताया है ना, लेंथी प्रोसेस में मैंने आपको बताया। तो ये समझाने के लिए पूरा लेंथी प्रोसेस बना, अब इसकी प्रैक्टिस भी तो चाहिए ताकि एग्जाम में आप फटाफट कर सको। उसके लिए मैं एक अनदर एग्जाम्पल ले लेते हैं। चलिए एक अनदर एग्जाम्पल ले लेते हैं। तो देखिए अगर जब कभी भी आपको कॉमन दिखे, first year, second year, third year, fourth year, fifth year, आपको मान लो कॉमन दिख रहा है डबल वन फाइव जीरो, हर साल आपको डबल वन फाइव जीरो मिलेगा, हर साल डबल वन फाइव जीरो आपको मिलेगा। रेट ऑफ इंटरेस्ट है फोर्टीन पॉइंट फाइव परसेंट, थोड़ा सा अलग लेता हूँ, फोर्टीन पॉइंट सेवन परसेंट लेता हूँ। रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना लिया, फोर्टीन पॉइंट सेवन परसेंट। क्या करेंगे, सब कॉमन है, एक एक करके क्यों खींचे, अननेसेसरी सेंस नहीं बनता है। इससे अच्छा कैलकुलेटर में क्या करोगे बताओ, कैलकुलेटर में हम करते हैं वन डिवाइडेड बाई फोर्टीन पॉइंट सेवन का फैक्टर क्या होगा, one plus fourteen point seven percent करके देख लो। वन रुपी अगर मैं इन्वेस्ट करूं तो एक साल के बाद कितना होना चाहिए, हंड्रेड फोर्टीन पॉइंट वन रुपी अगर इन्वेस्ट करूं तो आपका एक साल के बाद होगा one point one four seven. Calculator में कर लीजिए, one plus fourteen point seven percent one point one four seven आएगा। चेक कर लीजिए आप कैलकुलेटर। तो हमें ये तो पता चल गया वन पॉइंट वन फोर सेवन आएगा। इसको एक बार डिवाइड करेंगे, इसको दो बार करेंगे, इसको तीन बार, इसको चार बार, इसको पांच बार। पर इसका शॉर्टकट तरीका हम कैसे करेंगे, one divided one point one four seven equal किया पहले वाले का पीवी फैक्टर आएगा, वन रुपी का पहले वाले का पीवी फैक्टर आएगा, क्योंकि मैंने वन से डिवाइड किया तो वन डिवाइडेड one point one four seven equal किया एम प्लस पे छोड़ दूंगा, फिर इक्वल किया एम प्लस पे छोड़ दूंगा, फिर इक्वल किया एम प्लस पे छोड़ दूंगा, फिर इक्वल किया एम प्लस पे छोड़ दूंगा, पांच बार करना है, फिर इक्वल किया एम प्लस पे छोड़ दूंगा, एम आर सी दबा दूंगा, मेरा आ रहा three point three seven six one. तो इसका मेरा वैल्यू आ गया, जो आया ना मेरा, ये मैं क्या लिखूंगा, equal one one five zero, present value क्या आएगा मेरा, one one five zero into three point seven six one, ये आएगा मेरा। कितना आया इसका value, into one one five zero कर देता हूँ मैं, तो मेरा आ गया three double eight two point five two. पर आपको पता है एग्जाम में आप डायरेक्टली भी कर सकते हो, मैंने तो पहले वन का निकाला, मैं सीधा ऐसे भी तो कर सकता हूँ। मैं पता है कैलकुलेटर में क्या कर सकता हूँ, मैं सीधा, आप ऐसा भी कर सकते हो, कैलकुलेटर में डबल वन फाइव जीरो लिखा आपने, कैलकुलेटर में क्या लिखा, डबल वन फाइव जीरो लिखा, divided one point one four seven लिखा, equal M plus equal M plus equal M plus equal M plus equal M plus, पांच बार दबाए एम एम आर सी कर दिया। यानी एक और शॉर्टकट क्या है आपका, कैलकुलेटर में आप कैसे कर सकते हो, वन वन फाइव जीरो, ठीक है, डिवाइडेड one point one four seven, ये था, इक्वल एम प्लस किया, इक्वल एम प्लस किया, पाँच साल का है तो पांच बार करना पड़ेगा, equal M plus, equal M plus किया, इक्वल एम प्लस किया, इक्वल एम प्लस किया, और फिर हमने एम आर सी दबा दिया और हमारी वैल्यू आ गई three double eight two point five, three double eight two point five two हमारी वैल्यू आ गई। ये हमारी वैल्यू आ गई। अब मैं थोड़ा सा इसको टफर बनाता हूँ, थोड़ा सा और टफ बनाता हूँ, तभी तो मजा आएगा, तभी तो लगेगा कि आप होशियार बन रहे हो, आगे जाके कोई कठिनाई नहीं आएगी। मान लीजिए फर्स्ट ईयर में मुझे मिलेगा कुछ भी नहीं, सेकेंड ईयर में मुझे मिलेगा टू फिफ्टी, थर्ड ईयर में मुझे मिलेगा टू फिफ्टी, फोर्थ ईयर में मुझे मिलेगा फोर फिफ्टी, फिफ्थ ईयर में मुझे मिलेगा फोर फिफ्टी, सिक्स्थ ईयर में मुझे मिलेगा फोर फिफ्टी, सेवेंथ ईयर में मुझे मिलेगा फोर। क्या हम इसको भी डायरेक्टली कैलकुलेटर में कर सकते हैं बताओ? अगर रेट ऑफ इंटरेस्ट है thirteen percent, rate of interest thirteen percent, हम क्या करें कैलकुलेटर में? एकदम शॉर्टकट आप मुझे बताइए, साथ पार्टिसिपेट कीजिए। पहले वाला वैल्यू तो जीरो है, जीरो का प्रेजेंट वैल्यू जीरो ही होगा, तो इसकी तो कोई बात ही नहीं है। सेकंड वाली वैल्यू टू फिफ्टी, एक काम करते हैं कैलकुलेटर में लिखते हैं टू फिफ्टी, आप इंडिविजुअली भी कर सकते हो। टू फिफ्टी को आप करो, two fifty divided one point one three to the power two कर दो, एक एक करके भी वैल्यू आप निकाल सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। पर मैं अब आपको ऐसे सिखा रहा हूँ कि आप ओवरऑल कैसे एक बार में शॉर्टकट में निकाल सकते हो। आप वन बाई वन निकालिए चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है, वन बाई वन एक एक करके वैल्यू निकालिए, एक एक करके चलेगा, उसमें कोई आपत्ति नहीं है। लेकिन मैं आपको ये कहना चाहता हूँ कि आप एक साथ कैलकुलेटर में कैसे निकाल सकते हो, तो उसके लिए आप क्या करोगे, आप कीजिए टू फिफ्टी को डिवाइडेड वन पॉइंट वन थ्री, कितनी बार दबाऊं मैं, इक्वल एम प्लस तो दबा नहीं सकता क्योंकि पहले वाले में है ही नहीं टू फिफ्टी, तो आप ही समझिए इक्वल एम प्लस मत दबाना आप, क्योंकि पहले साल तो है ही नहीं टू फिफ्टी, तो पहले दूसरे साल है तो दो बार इक्वल दबाना पड़ेगा, दो बार इक्वल दबा के एम प्लस ले लीजिए आप। फिर वापस से तीसरे बार इक्वल में टू फिफ्टी है, यस तीसरे बार इक्वल में टू फिफ्टी है, एम प्लस ले लीजिए आप। तो मतलब मैंने क्या किया, मैं आपको लिखा के बता रहा हूँ, टू फिफ्टी को मैंने डिवाइड किया वन पॉइंट वन थ्री से, पहला इक्वल में तो कुछ है ही नहीं तो एम प्लस आएगा नहीं, दूसरे वाला इक्वल को मैं प्लस में रख रहा हूँ, तो दूसरे वाला वैल्यू है इसका वैल्यू आएगा, दो बार इक्वल दबाऊंगा इसका वैल्यू आएगा, मैंने एम प्लस पे रखा। फिर तीसरे वाला इक्वल में भी आपका वैल्यू है टू फिफ्टी, इसको भी मैं एम प्लस में रखूंगा, ये मैंने रख दिया। अब तो वैल्यू ही बदल रहा है, अब तो दूसरा नया वैल्यू आ गया, अब तो आगे इक्वल एम प्लस की बात ही नहीं आती। तो अब जो नया वैल्यू आया मैं उस वैल्यू को कैलकुलेटर में रखता हूँ फोर फिफ्टी को, तो अब मैं क्या करूंगा, कैलकुलेटर में रखूंगा, कंटिन्यू करके 450 रखूंगा मैं। 450 को डिवाइड करूंगा मैं वापस से किससे, 1.13 से। 450 को मैं डिवाइड करूंगा किससे, कुछ कैलकुलेटर में गड़बड़ हुआ मेरा, 250 divided 1.13 equal equal M plus equal M plus, फिर 450 लूंगा डिवाइडेड 1.13। आप बताओ कितनी बार इक्वल दबाने के बाद एम प्लस लेना चाहिए? पहले बार इक्वल दबाऊंगा नहीं होगा, क्योंकि नया से वैल्यू ली है, इसमें तो नहीं है, दूसरा में भी नहीं है, तीसरा में भी नहीं, चौथा में। तो इस बार मैं इक्वल दबाऊंगा चार बार, तीन बार में तो है ही नहीं, चार बार इक्वल दबाऊंगा फिर एम प्लस लूंगा, यानी 450 divided 1.13 equal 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 चार बार दबाऊंगा फिर एम प्लस लूंगा। फिर पांचवा इक्वल में भी एम प्लस होगा, छठा इक्वल में भी एम प्लस होगा, सातवां इक्वल में भी एम प्लस होगा, फिर एम आर सी होगा। तो देखिए equal M plus equal M plus equal M plus, फिर एम आर सी कर देंगे, 1296 आएगा। आप देख लीजिए वैल्यू आ ये आना चाहिए मेरे 1296.70। मतलब ये तो मैंने एकदम थोड़ा हायर वर्जन में आप लोगों को सिखा दिया, मैंने थोड़ा हायर वर्जन में मैं लेके गया, मैंने हायर वर्जन में आपको सिखा दिया कि आप कैलकुलेटर में डायरेक्टली कर सकते हो। शायद मे भी ऐसा हो सकता है कि अभी आपसे ना हो ये, अभी आपको लगे सर क्या हो रहा है समझ में नहीं आ रहा, आप वन बाई वन करिए, कोई दिक्कत नहीं। एक बार आप वन बाई वन की प्रैक्टिस कीजिए। मैंने थोड़ा सा हायर वर्जन किया, क्या पता फर्स्ट क्लास में नहीं जाना चाहिए था मुझे, बट फिर भी मैं एक बार जिसको समझ में आ गया समझ में आ गया, नहीं आया वो घर में करेगा समझ में आ जाएगा, अदरवाइज कोई दिक्कत नहीं, आगे हम और प्रोसीड कर जाएंगे। मतलब कुछ नहीं, कैलकुलेटर का टेक्निक से जो बस मैं आपको बता रहा हूँ और कुछ भी नहीं है। तो कैलकुलेटर में किस तरीके से हम बड़े से बड़े फिगर को भी हम आराम से कैलकुलेटर में शॉर्टकट वे में कर सकते हैं। तो आप बताइए ये सारी चीज़ें आपको समझ में आ गई यहाँ पर। अब अगर समझ में आए तो एक और थोड़ा सा हम टाइम वैल्यू को खेलते हैं, टाइम वैल्यू के साथ कैसे खेलते हैं मैं दिखाता हूँ। फर्स्ट ईयर है, second year, third year, fourth year, fifth year, पाँच साल ही लेता हूँ मैं। फर्स्ट ईयर में मान लो 260 है, सेकेंड ईयर में 330 है, फोर्थ ईयर में 170 है, फिफ्थ ईयर में 190 है, फोर्थ ईयर में 190 है, फिफ्थ ईयर में 220 है। ये मैंने अलग अलग वैल्यू लिया। एक तो शॉर्टकट तरीका कि आप एक एक करके पुल करो, कॉमन तो कुछ है नहीं, 260 को एक वैल्यू निकालो। आप कैलकुलेटर में सर बोलोगे सर कैलकुलेटर में एक बार निकाल के दिखा दीजिए हमें कि एक बार में कैसे निकालें। ऐसे तो एक एक करके वैल्यू पता करेंगे, प्लस करेंगे, वो तो आता ही है। रेट ऑफ इंटरेस्ट बोलो कितना है, इंटरेस्ट रेट है, चलो ले लेता हूँ 9%। तो आप बोलोगे 260 डिवाइड बाय 1.09 इक्वल करेंगे वैल्यू आएगा। 330 डिवाइड बाय 1.09 इक्वल इक्वल करेंगे वैल्यू आएगा। हाँ ऐसे ही कर सकते हैं, कैलकुलेटर में भी ऐसे ही करना है, बस एम प्लस दबाते जाएंगे ताकि साथ साथ होते जाए। तो देखो 260 मैंने लिखा कैलकुलेटर में divided 1.09 equal M plus में छोड़ दिया मैंने, पहले वाला है 238.53, मैंने इसको एम प्लस में छोड़ दिया।
पहले वाला का वैल्यू आएगा। फिर 330 लिखता हूँ, 330 को मैं क्या करूँगा, डिवाइडेड 1.09 इक्वल इक्वल दो बार दबाना पड़ेगा, सेकेंड ईयर से जीरो ईयर में 277.75 आएगा। इसको भी मैं एम प्लस पे छोड़ देता हूँ। तीसरा वाला है 170 डिवाइडेड 1.09, तीन बार इक्वल दबाऊंगा, 131.27 आएगा, तो भी एम प्लस पे छोड़ दिया मैंने। फिर आया नेक्स्ट 190 डिवाइडेड 1.13, है ना, इक्वल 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 चार बार दबाया, एम प्लस पे छोड़ दूंगा, 116.53 एम प्लस पे छोड़ दिया मैंने। फिर पांचवा वाला 220 डिवाइडेड 1.13, एक दो तीन चार पाँच बार दबाया, 119.40 आया, 41 लिख देता हूँ इसको मैं, एम प्लस पे छोड़ दिया, एम आर सी कर दूंगा, 883.5 आएगा मेरे ख्याल से, 883.5 आ रहा है मेरे तो कैलकुलेटर में, आप देखो कुछ गड़बड़ तो नहीं किया हमने। 925.14 आ रहा है क्या, कुछ गड़बड़ किया है क्या? फिर से कर लेता हूँ, चलो। 260 डिवाइडेड 1.09, 9% था, equal M plus, 330 divided 1.09 equal equal M plus, 170 divided 1.09 equal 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 M plus, 190 divided 1.09, एक दो तीन चार एम प्लस, कुछ गड़बड़ हुआ है हमारा। 220 डिवाइडेड 1.09, एक दो तीन चार पाँच M plus M R C, 925 भी आएगा। ये गड़बड़ हुआ है कुछ हमारा, पता नहीं क्यों गड़बड़ हुआ, पर आंसर 925 आएगा, आप ठीक कर लेना, ठीक है, कोई बात नहीं, कुछ एक रॉन्ग हो गया था, ठीक है। 925.14 आएगा हमारा कैलकुलेटर में, ये आ रहा है अब। तो डायरेक्टली आप कैलकुलेटर में निकाल सकते हो, इसमें तो कोई दिक्कत ही नहीं, कोई दिक्कत वाली बात यहाँ पर नहीं है। तो ये अगर आपको दिक्कत वाली बात नहीं है, मैं इसको थोड़ा सा अलग तरीके से हम खेलते हैं, हम एक काम करते हैं ना, हम ऐसा करते हैं, ये 260 को अगर आप बोलो, अगर आप फोर्थ ईयर में लेके जाओगे तो कितना आएगा इसका वैल्यू, मुझे बता सकते हो? 260 को अगर आप फोर्थ ईयर में लेके जाओगे कितनी वैल्यू आएगी? 9% इंटरेस्ट है, फर्स्ट ईयर से मैं फोर्थ ईयर में लेके जाना चाहता हूँ, 260 को फर्स्ट ईयर से मैं फोर्थ ईयर में लेना लेके जाना चाहता हूँ। मैं क्या करूँगा, 260 पे इंटरेस्ट चढ़ाऊंगा, क्योंकि मुझे फ्यूचर में लेके जाना है फर्स्ट ईयर से फोर्थ ईयर में, तो 260 में कितनी बार इंटरेस्ट चढ़ाऊंगा, इंटू 1.09 इक्वल, फिर इंटू 1.09 कितने बार करूंगा, और दो बार करूंगा, तीन बार करूंगा मैं, 336.70 आएगा। इंटरेस्ट चढ़ाना है, निकालना नहीं है। 336.70 आएगा क्या, बता दो मुझे।
ये मैंने किया। फर्स्ट ईयर की वैल्यू को हम लेके कहाँ गए, फोर्थ ईयर में लेके गए। सेकेंड ईयर की वैल्यू को भी आप लेके जाओ फोर्थ ईयर में। कुछ गड़बड़ हुआ है क्या? नाइन परसेंट है, two sixty into one point zero nine into one point zero nine into one point zero nine, three thirty six point seven zero तो आ रहा है। आप इक्वल नहीं दबा सकते यहाँ पर, ये ध्यान रखना। मल्टीप्लाई के टाइम कैलकुलेटर में इक्वल दबाओगे बार बार तो गलत आता है। आप ऐसा मत करना, जैसे डिवाइड के टाइम हम इक्वल कर देते हैं ना, इस टाइम नहीं कर सकते हम, वो गलत आता है। मुझे जहाँ तक याद है कैलकुलेटर सही नहीं बताता है। समझ आया? सिक्सटी सेवन क्यों बता रहे हो? फर्स्ट ईयर से मुझे फोर्थ ईयर पे लेके जाना है, सेकंड थर्ड फोर्थ, चार बार तीन बार लेके जाना है। Two sixty into one point zero nine into one point zero nine into one point zero nine, ठीक है, तो three thirty six point seven zero. Three sixty seven क्यों बता रहे हो भाई लोग, है ना? Three thirty six point seven zero ही होगा। फिर थ्री थर्टी जो है उसको मुझे दो साल इंटरेस्ट चढ़ाना है, one point zero nine into one point zero nine, ये थ्री नाइन्टी टू आएगा, पॉइंट जीरो सेवन। फिर वन सेवेंटी में भी मुझे एक साल का इंटरेस्ट चढ़ाना है, फोर्थ ईयर में लेके जा रहा हूँ मैं। आई थिंक अब क्लियर हो गया कि अब मुझे बता दीजिए, बफर हो रहा था ना, एक बार मुझे बता दो अब परफेक्टली वापस से हम कनेक्ट हो गए क्या? स्टार्ट हुआ? एक बार मुझे फटाफट से बता दीजिए, एक बार मुझे बता दीजिए फटाफट से, अभी रिज्यूम हुआ है क्या? परफेक्ट है ना अभी? चलो अभी ठीक है आई थिंक, है ना। एक्चुअली पता है क्या हुआ, एयरटेल फाइबर का कनेक्शन अभी हमारा लिया हुआ है, चेंज कर दिया हमने, क्योंकि पहले वाला में दिक्कत था, पता नहीं ध्यान में नहीं था कि क्या था, पेमेंट नहीं किया हुआ था उसका, टीम ने भी शायद पता नहीं चेक नहीं किया, पेमेंट नहीं किया हुआ था, और उन्होंने बिना कुछ मैसेज किए बिना बताए काट दिया, और फिर मैसेज करते कि आपका इंटरनेट रेस्ट्रिक्ट कर दिया हमने, आपका पेमेंट नहीं आया।
तुरंत से पेमेंट करवाया अभी तब वापस से रिज्यूम हुआ है। एक्सट्रीमली सॉरी, ऐसा नहीं होना था, अननेसेसरीली हमारी क्लास इंटरप्ट हो गई बीच में और माहौल ख़राब कर दिया अभी फालतू का। बट आगे हम आगे से मेक श्योर करेंगे कि ऐसी प्रॉब्लम ना हो दोबारा, ये चीज़ आगे से ना हो। चलो अभी कनेक्ट हो गया, मुझे इसका टोटल बता दीजिए। मुझे कितने मज़ेदार तरीके से पढ़ रहे थे, इंटरप्ट कर दिया एयरटेल वालों ने, छोड़ना छोड़ना नहीं, गाली देना एयरटेल वाले को, है ना, मतलब अननेसेसरीली, मतलब उन्होंने ये बता दिया पैसा ही सब कुछ है। चलो हम बोलते हैं, मतलब एक होता है ना, कहीं ना कहीं अगर आप देखें ना पैसा ही सब कुछ हो जाता है, दुनिया ऐसी बना दी गई ना कि पैसा ही सब कुछ हो जाता है लास्ट में। क्या बोलूँ अब मैं। नहीं शुभम जी, मैं मुझे पता रहेगा, तो अभी आगे अगर कुछ होगा तो मुझे पता रहेगा, हम कनेक्ट करेंगे। और ऐसे भी आप जो भी क्लास स्टूडेंट है ना उनको एक्सेस भी देंगे, तो हम एक ग्रुप भी बनाएंगे, व्हाट्सएप ग्रुप रहेगा, Telegram ग्रुप ग्रुप रहेगा, वहाँ पर हम कनेक्ट हो पाएंगे आराम। टेंशन की कोई बात नहीं, फर्दर आगे फ्यूचर के लिए टेंशन की बात नहीं। आपको जब लिंक दिया जाएगा तो व्हाट्सएप ग्रुप वगैरह में हम कनेक्टेड रहेंगे, मेरा नंबर भी मिलेगा, उसके थ्रू हम एक दो बच्चे मुझे कनेक्ट करेंगे, मुझे पता चल जाएगा, तो दिक्कत वाली कोई बात नहीं, ठीक है। तो चलिए अब ये मुझे ये बता दो, एक बार इसका टोटल बता दो, मैं दोबारा से एक बार रिपीट कर देता हूँ, पर मुझे एक बार आप टोटल भी बता दीजिए। तो देखिए 260 मैंने कहा फर्स्ट ईयर में, मैं जानबूझ के मतलब थोड़ा सा अलग वे में करने के चक्कर में हम क्या करें, 260 को मान लीजिए फोर्थ ईयर में लेके गए तो उसकी वैल्यू ये आ रही है। 330 सेकेंड ईयर में इसको भी फोर्थ ईयर में लेके गए, इंटरेस्ट चढ़ाया, दो बार मल्टीप्लाई किया 1.09 से, 170 को एक बार मल्टीप्लाई किया 1.09 से, और ये 220 तो फ्यूचर की वैल्यू है, इसे फोर्थ ईयर में लेके आऊंगा तो डिवाइड करना पड़ेगा मुझे कितना, 1.09 से। आप कहोगे तो यहाँ पर लिख देता हूँ 260 into one point zero nine to the power three होगा ये, 330 into one point zero nine to the power two होगा ये, 170 इंटू वन पॉइंट जीरो नाइन एक ही बार होगा, और ये 220 डिवाइडेड बाई, एक बार चाहिए, 220 डिवाइडेड बाई 1.09, ठीक है। तो यहाँ पर ये करने के बाद हमारा ये वैल्यू आ गया। तो अब मुझे अब बता दीजिए कि कितना आया टोटल, टोटल कितना आया। यस नजीश जी मैंने बता दिया है ना, तो बताओ इसका टोटल वैल्यू कितना आया मुझे फटाफट से, कोई तो बताओ, कोई तो बताओ, कोई तो बताओ, टोटल कितना आया मुझे बता दो फटाफट से, जल्दी से मुझे बताइए टोटल कितना आया इसका, ताकि हम आगे प्रोसीड करिए। टोटल मुझे बताइए फटाफट से। Thank you so much Gauri Shankar ji. चलिए बताइए कितना आया टोटल, triple one five point five nine आया, ये आया फोर्थ ईयर की वैल्यू। अब इससे मैं निकालना चाहता हूँ सीधा जीरो ईयर की वैल्यू, तो क्या होगा, triple one five point five nine, ये फोर्थ ईयर की टोटल वैल्यू है, सबको हमने ले लिया, सबको हमने फोर्थ ईयर में लेके गए। अब हम सीधा फोर्थ ईयर से जीरो ईयर में लेके जाना चाहते हैं। मैं करूंगा 1.09 से डिवाइड टू दी पावर 4, क्योंकि फोर्थ ईयर से मुझे जीरो ईयर में आना है। Triple one five point five nine divided one point zero nine equal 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 equal.
Triple one five point five nine divided one point zero nine, एक दो चार, seven ninety, triple one five. गड़बड़ हुआ है क्या? कुछ गड़बड़ किया टोटल में आप लोगों ने, कुछ तो गड़बड़ हुआ है, टोटल में गड़बड़ है, आंसर गलत आ रहा है, कुछ तो गड़बड़ किया आप लोगों ने। वन नाइन्टी नहीं लिया क्या? ये भी तो टोटल में लेना है, ये क्यों भूल गए मेरे भाई, ये भी तो लेना है। कुछ आप लोगों ने गड़बड़ किया, अदरवाइज आंसर गलत आ ही नहीं सकता। One three zero five point nine है क्या? गलत गलत बताते हो आप लोग, बताओ क्या करते हो, इतना सिखाने के बाद भी गलत गलत बताते हो। ये वन नाइन्टी भी तो लेना है, ये भी तो फोर्थ ईयर की वैल्यू है ही, बाकी सबको फोर्थ ईयर में लेके चले गए। तो ये वन थ्री जीरो फाइव है ना, point nine, one three zero five point nine, चलो one three zero five point nine को हम डिवाइड करेंगे वन पॉइंट जीरो नाइन चार बार। वही क्या था, वन नाइन्टी नहीं लिया था आप लोगों ने, मैं समझ गया। वन पॉइंट जीरो नाइन, एक दो तीन चार, nine twenty five point one three two, देखो nine twenty five point one three R. देखो अलग अलग वे से भी आप आंसर निकाल सकते हो, क्योंकि ऑब्वियस सारा टाइम वैल्यू का खेल है। हम इंटरेस्ट डाल के पहले फोर्थ ईयर में पहुंच गए, फिर सीधा इकट्ठा हमने जीरो ईयर का इंटरेस्ट निकाल लिया। आप कैसे ही करो आपका आंसर आएगा। बस आप इंटरेस्ट में ये चीज़ बस दिमाग में, मतलब अभी तक मैंने क्लास में आपको क्या सिखाया, अभी तक बस मैंने आपको इतना ही बताया टाइम वैल्यू ऑफ मनी का कंसेप्ट में कि हमें क्या करना है, फ्यूचर में जाएंगे तो इंटरेस्ट चढ़ाएंगे, प्रेजेंट में आएंगे मतलब बैक आएंगे तो इंटरेस्ट निकालेंगे, फ्यूचर में जाना है तो इंटरेस्ट चढ़ाओ, बैक पास्ट में आना है तो इंटरेस्ट निकालो, बात खत्म। इंटरेस्ट चढ़ाने के लिए मल्टीप्लाई करेंगे जो भी फैक्टर आएगा, और निकालने के लिए डिवाइड करेंगे, बस इतना करेंगे, बात खत्म। तो ये अगर आपको क्लियर हुआ है तो अभी मैं आपको क्या करूंगा, अब Advanced Capital Budgeting का टॉपिक पे हम आएंगे, मेन मुद्दे पे अब मैं आपके साथ आना चाहता हूँ। तो बताओ अगर आप अभी तक आपका ये क्लियर हुआ तो क्या अभी हम Advanced Capital Budgeting का टॉपिक जो है उससे रिलेटेड एक छोटी सी बात मुझे आपको आज बताना है, है ना, ताकि हम आज उसका आरंभ कर देते हैं Advanced Capital Budgeting का। इतना सफिशिएंट है, अभी टाइम वैल्यू ऑफ मनी का कंसेप्ट हमने सीखा है। आगे मैं आपको और भी बहुत सारी चीजें जो अभी नीडफुल नहीं है, जैसे पी रेशियो आपको बताऊंगा, अर्निंग कैपिटलाइजेशन मेथड हमें बताना है, कंपाउंडिंग ऑफ इंटरेस्ट का कंसेप्ट हमें सीखना है, पर वो फिलहाल नीड नहीं है, तो फिलहाल हम वो कंसेप्ट वगैरह नहीं सीखेंगे। कंपाउंडिंग ऑफ इंटरेस्ट में भी मैं एक घंटा लगाऊंगा, एक घंटा लगा के एकदम अच्छे से सिखाऊंगा आपको मैं कि कब इंटरेस्ट का कंपाउंडिंग होता है, कैसे होता है, किस तरीके से हम करते हैं। जैसे कितने जगह में क्वेश्चन में लिखा हुआ रहता है quarterly rest, half yearly compounding, है ना, एनुअली कंपाउंडिंग, उन सब चीज़ों को हम कैसे हैंडल करते हैं लॉजिकली, वो सारी चीज़ें सीखने हैं, सीखना में। अर्निंग कैपिटलाइजेशन रेट और पी रेशियो के बीच में क्या रिश्ता होता है, कितने आप लोगों में से बहुत सारे बच्चों का माइंडसेट क्या रहता है पता है, पी रेशियो आपका जितना कम हो उतना अच्छा है, बट ऐसा नहीं है। पी रेशियो जितना ज़्यादा हो, जिस जो कंपनी ज़्यादा अच्छी रहती है ना उसका पी रेशियो ज़्यादा होता है।
वो सभी चीज़ों पे भी हम डिस्कस करेंगे अलग अलग कंपनी के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो वो सारी चीज़ें अभी हम डिस्कस करेंगे, पर अभी फिलहाल नीड नहीं है। फिलहाल ये टाइम वैल्यू ऑफ मनी का कंसेप्ट हमने सीखा एकदम अच्छे से, आई थिंक ये आपको एकदम अच्छे से क्लियर हुआ। अभी हम Advanced Capital Budgeting के टॉपिक में आएंगे, जहां पर हम ये समझेंगे कि प्रोजेक्ट को हमें कब एक्सेप्ट करना चाहिए, कब हमें प्रोजेक्ट को एक्सेप्ट नहीं करना चाहिए, प्रोजेक्ट वायबल है भी या नहीं है, उसके बारे में हम डिस्कशन करेंगे। तो चलिए अब हम आते हैं मेन अपने टॉपिक में, that is what Advanced Capital Budgeting. तो मैं एक एग्जाम्पल के साथ आपको एकदम अच्छे से समझाऊंगा। जैसे मान लीजिए फॉर एग्जाम्पल मेरे पास अभी अमाउंट है, amount in hand to invest rupees five lakh मेरे पास है, मेरे पास अपने हाथ में इन्वेस्टमेंट करने के लिए फाइव लाख रुपीज, ठीक है। देखो मेरे पास फाइव लाख रुपीस अभी है, अगर मान लीजिए मैं इसे बैंक में या कहीं पर भी इन्वेस्टमेंट करता हूँ तो मुझे टेन परसेंट मिलेगा। मेरा अपॉर्चुनिटी कॉस्ट कितना हो गया, टेन परसेंट अपॉर्चुनिटी कॉस्ट हो गया। मतलब ये फाइव लाख रुपीस मैं कहीं पर भी अगर जमा करूँ, इन्वेस्ट करूँ तो मैं टेन परसेंट कमा लूंगा, ये मैंने समझा यहाँ पर। बट मैंने एक प्रोजेक्ट देखा, देयर इज वन प्रोजेक्ट, एक प्रोजेक्ट है जहां पर एंटिटी बिजनेस करना चाहते हैं, उस प्रोजेक्ट का इनिशियल इन्वेस्टमेंट है, मान लो प्रोजेक्ट का इनिशियल इन्वेस्टमेंट मान लो फाइव लाख रुपीस। इनिशियली वो प्रोजेक्ट में हमें इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा, फाइव लाख रुपीस हमें इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा। और कॉस्ट ऑफ कैपिटल यानी हमें रिटर्न चाहिए ना, ऑब्वियस सी बात है अगर हम उस प्रोजेक्ट में पैसा लगाएंगे, मेरी बात ध्यान से सुनो, अगर मान लीजिए मैं कोई भी धंधा ना करूं तो मैं टेन परसेंट कमा सकता हूं घर में बैठे बैठे, घर में बैठे बैठे मैं टेन परसेंट कमा सकता हूँ। बट मैंने सोचा कि नहीं, मेरा टेन परसेंट से मन नहीं भरने वाला, मैं टेन परसेंट से मन खुश नहीं होने वाला, मेरा मन नहीं भरा टेन परसेंट से। मैंने सोचा कि क्या मतलब है दूसरे के धंधे में पैसा लगाना, बैंक में भी पैसा लगाऊंगा, बैंक भी तो कहीं इन्वेस्ट करेगा वो। एक काम करता हूँ, खुद का धंधा करता हूँ मैं, और खुद का धंधा करूंगा तो ऑब्वियसली बात है वहां पर मेहनत है, रिस्क भी है, बहुत सारा रिस्क भी इन्वॉल्वमेंट है। तो उसको ध्यान में रखते हुए मैंने बोला कि अगर मैं खुद से धंधा करूंगा तो मैं उम्मीद कर रहा हूँ ये प्रोजेक्ट मुझे फिफ्टीन परसेंट रिटर्न दे।
अगर ये प्रोजेक्ट मुझे 15% रिटर्न देगा तो ही मैं एक्सेप्ट करूंगा इस प्रोजेक्ट को, अदरवाइज नहीं करूंगा। क्योंकि सिंपल सी बात है, 10% तो मैं घर बैठे बैठे कमा सकता हूँ, मुझे कोई काम नहीं करना, मैं साल भर कहीं और नौकरी कर लूंगा मैं, है ना, मैं इन्वेस्टमेंट करूंगा, मेरा 10% आ जाएगा। पर मैं नौकरी को हटा के मैं खुद से धंधा करना चाहता हूँ, तो मैं अपना टाइम एफर्ट सब कुछ दूंगा, रिस्क भी उठाऊंगा। तो मैंने सोचा कि मुझे 15% का रिटर्न चाहिए। ये मेरा रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न है, आप समझ लो ये क्या है, मेरा रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न है, ये समझ लो। अब प्रोजेक्ट का कैश फ्लोज क्या है ये हम देख लेते हैं। प्रोजेक्ट का कैश एनुअल रेवेन्यू ये मेरा आएगा मान लो 2,50,000 पर एनम 5 ईयर्स, 5 साल तक मेरा रेवेन्यू होगा 2,50,000 का। एनुअल कॉस्ट मेरा आएगा 90,000 per annum for 5 years annual cost. ये एनुअल कॉस्ट है ना एक्सक्लूडिंग डेप्रिसिएशन है। एकदम समझने के लिए मैं एग्जांपल ले रहा हूँ, ये समझाने के लिए एकदम अच्छे से समझना। एनुअल रेवेन्यू दे दिया मैंने, एनुअल कॉस्ट बता दी, एक्सक्लूडिंग डेप्रिसिएशन क्या होगा, टैक्स रेट मैंने लिख दिया यहाँ पर 30% का टैक्स रेट। ये मैंने एक एग्जाम्पल फ्री में। अब ध्यान से सुनो, एकदम अच्छे से हम समझते हैं। देखो ये जीरो ईयर है, first year, second year, third year, fourth year, fifth year, 5 साल की कहानी है। जीरो ईयर में मैं इन्वेस्टमेंट करूंगा, तो जीरो ईयर में आप मुझे बताइए मेरा 5 लाख रुपीस का इन्वेस्टमेंट लगेगा, 5 लाख रुपीस का मेरा इन्वेस्टमेंट लगेगा। आप एक बात बताओ मुझे, सरकार क्या करती है, गवर्नमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचो, गवर्नमेंट क्या करती है, सरकार क्या कहती है, आप जो भी अर्निंग करोगे ना हम उस पर आपसे टैक्स लेंगे और जो भी खर्चा होगा हम उस पर आपको टैक्स सेविंग देंगे। कि सरकार हमसे नेट प्रॉफिट में टैक्स लेती है। नेट प्रॉफिट का मतलब आपने कितना कमाया, मान लो आपने 10 लाख रुपीस कमाया और आपने 6 लाख रुपीस खर्चा कर दिया, तो सरकार 10 लाख में टैक्स नहीं लेती, वो 4 लाख में इनकम टैक्स लेगी। नेट अमाउंट, जो नेट अमाउंट आपने कमाया उस पर आपसे टैक्स लेगी। तो आप यहाँ पर ये समझ लो, हम देखो हम यहाँ पर कमा कितना रहे, 2,50,000 करके हम कमाएंगे। 2,50,000 करके हम कितने साल तक कमाएंगे, हम 5 साल तक कमाने वाले।
पाँच साल तक two lakh fifty thousand rupees करके पाँच साल तक हम कमाएंगे, तो आपका twelve lakh fifty thousand rupees हमारी टोटल अर्निंग होगी यहाँ पर, ठीक है। Twelve lakh fifty thousand rupees हमारी टोटल अर्निंग होगी, टू लाख फिफ्टी थाउजेंड करके हर साल कमाएंगे पाँच साल तक, तो twelve lakh fifty thousand rupees पे हमसे सरकार कितना टैक्स लेगा बताओ? ये कमाई पे थर्टी परसेंट टैक्स लेगा सरकार हमसे, three lakh seventy five thousand सरकार हमसे टैक्स लेगा देखा जाए तो, जो हम कमाएंगे उस पर। लेकिन हम खर्चा भी तो कर रहे हैं, खर्चा क्या कर रहे हैं? शुरुआत में एक मशीन वगैरह खरीदने में शुरुआत में फाइव लाख रुपीज खर्चा कर रहे हैं और सालाना नाइन्टी थाउजेंड रुपीज खर्चा करेंगे। कितने साल तक? नाइन्टी थाउजेंड करके फाइव ईयर्स तक खर्चा करेंगे। नाइन्टी थाउजेंड इंटू फाइव कितना हुआ? फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड। तो फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड तो पाँच साल तक खर्चा होगा और फाइव लाख इनिशियल खर्चा होगा, कुल मिला के नाइन लाख फिफ्टी थाउजेंड खर्चा होगा हमारा। फाइव लाख इनिशियली और हर साल नाइन्टी थाउजेंड, नाइन लाख फिफ्टी थाउजेंड हमारा टोटल खर्चा होगा। इसका थर्टी परसेंट सरकार हमें टैक्स बेनिफिट देगी, यानी two lakh eighty five thousand सरकार हमें टैक्स बेनिफिट देगी। तो देखा जाए तो नेट में सरकार हमसे टैक्स जो लेने वाली है वो नाइन्टी थाउजेंड लेने वाली है, देख लो नेट पे। और या फिर आप ऐसे भी समझ सकते हो, हमारा ट्वेल्व लाख फिफ्टी थाउजेंड का टोटल अर्निंग होगा, नाइन लाख फिफ्टी थाउजेंड का हमारा टोटल खर्चा होगा, तो नेट पे हमारी कमाई थ्री लाख रुपीज की होगी। नाइन लाख टेन, हाँ थ्री लाख रुपीज की नेट पे कमाई होगी। वो थ्री लाख रुपीज पे तो सरकार टैक्स लेगा थर्टी परसेंट, यानी सरकार टैक्स जो लेगा वो नाइन्टी थाउजेंड का टैक्स लेगा। और आप बताओ मेरा नेट कमाई कितना हो रहा है? थ्री लाख कमाऊंगा, उसमें थर्टी परसेंट टैक्स दे दूंगा, बचा हुआ मेरे घर लेके जाऊंगा। तो वही चीज हम यहाँ पर समझेंगे, लेकिन इसमें टाइम वैल्यू ऑफ मनी का भी कुछ कंसेप्ट आएगा, वो चीज हमें ध्यान रखना है। तो अब आप मुझे बताइए, ये फाइव लाख रुपीज जो हमने इन्वेस्टमेंट में खर्चा किया, ये मान के चलते सरकार हमें डेप्रिसिएशन के थ्रू टैक्स बेनिफिट दे। मतलब फाइव लाख रुपीज आज आपने खर्चा किया, इस फाइव लाख रुपीज पे जो खर्चा होगा उस पर हमें सरकार टैक्स बेनिफिट दे देगी। एग्जाम के लिए या फिर आप अभी जो भी हम क्वेश्चंस करेंगे उसके लिए आप ये समझ लो, खर्चा करोगे सरकार टैक्स देगा, कमाई करोगे सरकार टैक्स लेगा। आप इतना ही समझो, जब भी आप खर्चा करोगे सरकार जीप लेके आएगा आपके घर में और आपकी कमाई से आपसे टैक्स लेके जाएगा, हिस्सेदारी लेके जाएगा। जब भी आप खर्चा करोगे सरकार उसमें भी हिस्सेदारी रखेगा। तो आप बताइए ये फाइव लाख रुपीज हमारा खर्चा है, इस पे थर्टी परसेंट सरकार को हमें टैक्स देना चाहिए, देगा वो हमें उल्टा, क्योंकि हमारा खर्चा है। हम इस तरीके से समझते हैं। फाइव लाख का थर्टी परसेंट कितना है? वन लाख फिफ्टी थाउजेंड। तो one lakh fifty thousand rupees सरकार हमें टैक्स बेनिफिट देगा। वो कैसे देगा पता है? तोड़ तोड़ के मानेंगे पाँच सालों में देगा, क्योंकि पाँच साल का प्रोजेक्ट है। हम मान के चलते हैं हमें टैक्स सेविंग कितना मिलेगा, टैक्स सेविंग हमें कितना मिलेगा ऑन इनिशियल कॉस्ट।
अच्छे से लिखते हैं। एक तो इनिशियल इन्वेस्टमेंट हो गया हमारा, ये इनिशियल इन्वेस्टमेंट हमारा फाइव लाख रुपीस लगेगा, हमने अपने पॉकेट से दिया। कब दिया? जीरो ईयर में दिया। अब इसका थर्टी परसेंट टैक्स सेविंग हमें आज नहीं मिलेगा, हमें फ्यूचर में मिलेगा। फर्स्ट ईयर से लेके फिफ्थ ईयर तक हमें फ्यूचर में मिलेगा। वन लाख फिफ्टी थाउजेंड हमें मिलेगा, लेकिन तोड़ तोड़ के पाँच सालों में, यानी थर्टी थाउजेंड यहाँ पर टैक्स सेविंग मिलेगा, थर्टी थाउजेंड यहाँ पर मिलेगा। वापस से रिपीट करूँ, इस फाइव लाख का थर्टी परसेंट कितना होता है, उतना ही तो टैक्स सेविंग मिलेगा, वन लाख फिफ्टी थाउजेंड। ये वन लाख फिफ्टी थाउजेंड पाँच सालों में तोड़ तोड़ के मिलेगा, तो थर्टी थाउजेंड करके हमें टैक्स सेविंग मिलेगा। ये पैसा समझो मिलेगा हमें, ये तो हमने समझ लिया। अब आप देखो हमारा रेवेन्यू कितना आएगा, एनुअल रेवेन्यू हमारा कितना आया, एनुअल रेवेन्यू हमारे क्या इनफ्लो है, इनफ्लो कितना आएगा हमारा, हर साल टू लाख फिफ्टी थाउजेंड का इनफ्लो। मैं तोड़ तोड़ के कर रहा हूँ, ये मैं बस अंडरस्टैंडिंग दे रहा हूँ। अभी हम कोई एग्जाम का पैटर्न नहीं सीख रहे, एग्जाम में किस पैटर्न में करना है वो मैं आपको बताऊंगा, वो बाद में, पहले आप समझ लो। अब बताओ यहाँ पर जैसे मैंने कहा आपने खर्चा किया तो आपको टैक्स सेविंग मिल गया, आप कमाई करोगे इस पर आपसे सरकार टैक्स लेगा, तो टैक्स का एक्सपेंसेस कितना लग जाएगा हमारा, टैक्स एक्सपेंस ऑन रेवेन्यू कितना लेगा सरकार, थर्टी परसेंट। तो टू लाख फिफ्टी थाउजेंड जो आप कमाओगे उसका थर्टी परसेंट कितना, सेवेंटी फाइव थाउजेंड सरकार हमसे टैक्स लेगा। मैं एकदम डिटेल में करा रहा हूँ क्योंकि मेरा अभी काम आपको सिखाना है, बस अलग अलग एंगल से सिखा के आपका दिमाग खोलना है ताकि एग्जाम में कैसा भी क्वेश्चन आए आपका दिमाग खुला हुआ रहे, आप किसी भी तरीके से बस उसको सॉल्व करके आ जाओ, है ना। एक रट्टाफिकेशन टाइप एक फॉर्मेट नहीं देने वाला फिलहाल, वो बाद में चलेगा, अभी बस सीखना है आपको। अब देखो ये मैंने क्या किया, मैंने कहा मेरा खर्चा इनिशियली उस पर टैक्स सेविंग, मेरा हर साल का रेवेन्यू उस पर मेरा टैक्स का खर्चा। अब क्या है, और एनुअल कॉस्ट भी तो है नाइन्टी थाउजेंड का, एनुअल कॉस्ट, एनुअल कॉस्ट मेरा नाइन्टी थाउजेंड खर्चा है, मेरा नाइन्टी थाउजेंड का एनुअल कॉस्ट क्या खर्चा है, खर्चा है मेरा। क्या इस पे मुझे टैक्स सेविंग मिलेगा? जी हाँ, खर्चे में टैक्स सेविंग मिलेगा, tax saving on annual cost कितना मिलेगा, नाइन्टी थाउजेंड अगर मैं खर्चा करूंगा उसका थर्टी परसेंट यानी ट्वेंटी सेवन थाउजेंड मुझे टैक्स सेविंग मिलेगा।
बस सीखने के लिए भी ये फॉर्मेट से हम एग्जाम में नहीं करेंगे, अभी बस हम सीख रहे हैं। तो आप मुझे बताइए, अब आपका किसी किसी बच्चे का सवाल आएगा सर डेप्रिसिएशन का क्या? देखो डेप्रिसिएशन का कोई रूल नहीं होता, अभी हम कैश फ्लो का काम कर रहे हैं, हम ये देख रहे हैं प्रोजेक्ट हमें अल्टीमेटली क्या कैश देने वाला। तो कैश फ्लो डेप्रिसिएशन आपको कहीं पे नहीं करना होता है। डेप्रिसिएशन रोल क्यों प्ले करता है, उसके जरिए हम टैक्स सेविंग निकालते हैं, वो तो हमने ऐसे भी निकाल लिया, वो तो हमने, मैं एक और ऑल्टरनेटिव वे से सिखाऊंगा आपको, टेंशन की कोई बात नहीं है। फिलहाल आप ये वाला वे देखिए, ये वाला वे देखिए, आप यहाँ पर आपने देखा इनिशियल इन्वेस्टमेंट में मैंने टैक्स सेविंग ले लिया, तो डेप्रिसिएशन का सवाल ही नहीं यहाँ पर, क्योंकि डेप्रिसिएशन नॉन कैश आइटम है। बाकी आगे उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे, पर फिलहाल मुझे बताइए हर साल मेरा क्या इनफ्लो या आउटफ्लो है। थर्टी थाउजेंड इनफ्लो है टैक्स सेविंग का, two lakh fifty thousand, two lakh eighty thousand हुआ, two lakh eighty thousand minus seventy five thousand minus ninety thousand plus twenty seven thousand, ये आ गया वन लाख फोर्टी टू थाउजेंड आ रहा है क्या, देख लीजिए वन लाख फोर्टी टू थाउजेंड आ रहा है। तो कुल मिला के हम क्या समझ रहे हैं, हम ये समझ रहे हैं कि फाइव लाख रुपीस आज हम पैसा लगाएंगे, जीरो ईयर में हम फाइव लाख रुपीस पैसा लगा रहे हैं और फ्यूचर में हम इतना कमाएंगे। तो फ्यूचर में अगर आप देखोगे कितना कमा रहे हो, one lakh forty two thousand कमाओगे आप पाँच साल तक, इंटू फाइव कर दो आप, आप सात लाख दस हज़ार रुपया कमा रहे हो, सेवन लाख टेन थाउजेंड कमा रहे हो। फाइव लाख रुपीस लगा के आप सेवन लाख टेन थाउजेंड कमा रहे हो, और आप देख लो दोनों के बीच में फ़र्क है टू लाख टेन थाउजेंड का, वो तो मैंने पहले भी बता दिया था। जैसे मैंने आपको पहले क्या कहा था, मैंने कहा था कि ट्वेल्व लाख फिफ्टी थाउजेंड हमारा एनुअल रेवेन्यू है और एनुअल कॉस्ट और इनिशियल इन्वेस्टमेंट मिला के नाइन लाख फिफ्टी थाउजेंड हमारा टोटल खर्चा लग रहा है। तो थ्री लाख की हमारी हमारी कमाई हो रही है, उसमें से टैक्स दे देंगे हम नाइन्टी थाउजेंड, यानी टू लाख टेन थाउजेंड हमारी कमाई होगी, वो मैंने बताया, और वो यहाँ पर भी आ रहा है, ये सेवन लाख टेन थाउजेंड आ रहा है और फाइव लाख इनिशियल खर्चा है, मतलब नेट पे टू लाख टेन थाउजेंड की हमारी कमाई। तो ये जो टू लाख टेन थाउजेंड की हमारी कमाई हमें देखना है, ये फिफ्टीन परसेंट रिटर्न हमें देती है क्या, हमारा कॉस्ट ऑफ कैपिटल कितना, फिफ्टीन परसेंट। हम क्या करेंगे, इन सबको फिफ्टीन परसेंट से खींचेंगे। ये हमारा क्या हो गया पता है, ये हमारा देखो आप ये समझ लो यहाँ पर, ये हमारा है इनिशियल, ये हमारा present value of cash outflow भी बोलते हैं इसे, present value of cash outflow. जैसे आप इनिशियल इन्वेस्टमेंट बोल रहे हो, ये present value of cash outflow है, और ये क्या पता है, ये है present value of cash inflow.
इसको ये कैश इनफ्लो है, इसको प्रेजेंट वैल्यू में निकालना है। ये प्रेजेंट वैल्यू नहीं, ये तो कैश इनफ्लो है, इसका हमें प्रेजेंट वैल्यू पता करना है। तो आप मुझे बताइए इसका प्रेजेंट वैल्यू क्या होगा। हम one lakh forty two thousand जो पाँच साल तक है उसे हम प्रेजेंट में लेके आएंगे। कैसे लाएंगे? हमारा रिक्वायर्ड रेट कितना है, फिफ्टीन परसेंट है, तो one lakh forty two thousand सभी को फिफ्टीन परसेंट से खींच लेंगे। कैलकुलेटर में फटाफट करते हैं, one lakh forty two thousand divided one point one five equal M plus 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 पांच बार करके एम आर सी कर देंगे। ये हमारा कितना आ रहा है, four lakh seventy six thousand something आ रहा है। आप देखिए एक बार, one lakh forty two thousand divided one point one five, one point one five equal M plus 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 M R C, four lakh seventy six thousand six आता है आपका, डबल जीरो सिक्स आ रहा है। ये आपका है क्या, present value of cash outflows आपका फाइव लाख है। Present value of all cash inflows आपका कितना है, four lakh seventy six thousand आ रहा है। तो आपका नेट प्रेजेंट वैल्यू जो है, नेट प्रेजेंट वैल्यू आपका नेगेटिव आ रहा है कितना, twenty three thousand nine hundred ninety four negative आ रहा है। अब बोलोगे सर ये कैसे हुआ, नेगेटिव कैसे आया सर, हमें समझ नहीं आया। हमारी तो कमाई हो रही है two lakh ten thousand rupees, हमने तो देखा कि हम कमा रहे two lakh ten thousand rupees, उसके बावजूद भी सर ये एनपीवी नेगेटिव कैसे आया? इसका मतलब कि हम कमा तो रहे two lakh ten thousand rupees, but वो फिफ्टीन परसेंट रिटर्न नहीं दे रहा आपको आपके इन्वेस्टमेंट। आप जो इन्वेस्टमेंट कर रहे हो उस पर आपको कितना रिटर्न चाहिए, फिफ्टीन परसेंट का रिटर्न चाहिए, वो फिफ्टीन परसेंट रिटर्न नहीं दे रहा। आप देखो, मान लो अगर आपका कॉस्ट ऑफ कैपिटल ट्वेल्व परसेंट होता, मान लेते एक बार ट्वेल्व परसेंट से खींच के देखते हैं सबको, one lakh forty two thousand divided by one point one two एक इक्वल एम प्लस पांच बार करते हैं एम आर सी, ये देखो five lakh eleven thousand eight seventy eight आ रहा है। मतलब अगर हम ट्वेल्व परसेंट से खींचे तो हमारा एनपीवी पॉजिटिव आ जाएगा। वो क्या कहते हैं कि ट्वेल्व परसेंट हमारा रिटर्न अचीव होगा, मतलब ट्वेल्व परसेंट तो हम रिटर्न अचीव कर पा रहे हैं, पर फिफ्टीन परसेंट रिटर्न हम अचीव नहीं कर पा रहे हैं। यहाँ पर एक बार थर्टीन परसेंट से करके देखता हूँ, one lakh forty two thousand divided one point one three equal M plus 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 M R C, इसमें भी देखो four lakh ninety nine thousand four hundred forty six आ रहा है, यानी थर्टीन परसेंट भी अचीव नहीं हो रहा है। मेरे ख्याल से around twelve point eight zero percent ये रिटर्न दे रहा है। एक बार उससे भी करके देखता हूँ, one lakh forty two thousand divided one point one two eight equal M plus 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 M R C, ये आ रहा है थोड़ा ज़्यादा आया, चलो five lakh one thousand eight hundred आया। चलो एक काम करता हूँ, ट्वेल्व पॉइंट नाइन परसेंट लेता हूँ, one lakh forty two thousand divided one point one two nine इक्वल एम प्लस पाँच बार कर, yes five lakh six sixty seven something आ रहा है, यानी वही आपका ट्वेल्व पॉइंट नाइन परसेंट के आसपास ही हमें रिटर्न दे रहा है। ट्वेल्व पॉइंट नाइन परसेंट से थोड़ा ज़्यादा ही हमें दे रहा है, इतना रिटर्न ये हमें दे रहा है, फिफ्टीन परसेंट ये हमें रिटर्न नहीं दे रहा है। तो आप ये क्या बोलोगे, प्रोजेक्ट यहाँ पर वायबल नहीं है, project is not viable since NPV is negative. Suppose मान लो एक काम करता हूँ, एक बार और मुझे समय दो, मैं ट्वेल्व पॉइंट नाइन टू परसेंट लेता हूँ, फाइव लाख फोर ट्वेंटी थ्री आ रहा है, थोड़ा और है, ट्वेल्व पॉइंट नाइन फाइव लेते हैं, यस फाइव लाख फिफ्टी सिक्स आ रहा है। सपोज करो, suppose in above question investor require rate of return is twelve point nine five five percent करके देखते तो कितना आ रहा है, एग्जैक्ट लेना चाहता हूँ मैं, यस पाँच रुपये का फ़र्क है। चलो हम ये लेते हैं twelve point nine five five percent या फिर twelve point nine five four percent कर देते हैं, ठीक है, ये लेते हैं हम यहाँ। तो ऐसे सिचुएशन में आप बताइए आपका present value of cash outflows कितना होता, वो तो फाइव लाख ही है, और present value of cash inflows क्या होता, वो हम लेते हैं one lakh forty two thousand, इसको ऐसे लिखते हैं into P V I F A twelve point nine five four percent five years. ऐसे लिखने का स्टाइल होता है, बाद में सीख जाओगे, कोई टेंशन वाली बात नहीं, उस पर इतना ध्यान मत दो। आप ये सोचो अगर मेरा रिक्वायर रेट ऑफ रिटर्न मतलब मेरा कॉस्ट ऑफ कैपिटल मान लीजिए फॉर एग्जांपल twelve point nine five four percent होता, ये मेरा कॉस्ट ऑफ कैपिटल होता अगर मेरा, तो ऐसे सिचुएशन में मैं क्या करता, इन सभी कैश फ्लोज को, फ्यूचर कैश फ्लोज को मैं किससे पुल करता, twelve point nine five four percent से पुल करता। किससे, twelve point nine five four percent से पुल करता। करते एक बार चलिए कितना आता, वन लाख फोर्टी। ये सब सीखना बहुत जरूरी है। Divided one point one two nine five four, twelve point nine five four equal M plus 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 M R C. ये आ रहा है देखिए फाइव लाख सेवन आ रहा है।
One lakh forty two thousand divided one point one two nine five four, yes five lakh seven आता है। तो मैं फाइव लाख ही पकड़ता हूँ राउंड ऑफ में। तो बताइए एनपीवी क्या आया? एनपीवी हमारा जीरो आया। तो twelve point nine five four percent में हमारा एनपीवी जीरो है। मेरा सवाल आप लोगों से ये है, सेवन को इग्नोर करते एक बार मान के चलते फाइव लाख एनपीवी मेरा जीरो है, बताइए आप मुझे एट एनपीवी जीरो, एनपीवी जीरो में project should be accepted और नॉट, हमें प्रोजेक्ट को एक्सेप्ट करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए? मेरा सवाल आप लोगों से ये है, हमें प्रोजेक्ट को एक्सेप्ट करना चाहिए, रिजेक्ट करना चाहिए कि हम बोलेंगे जी नहीं आपका जो मन करे कर लो, मतलब हम क्या बोले, पैरेलल बोले, एक्सेप्ट बोले कि रिजेक्ट बोले, क्या बोले हम, आप मुझे बताइए। अगर एनपीवी जीरो हुआ तो हम प्रोजेक्ट को क्या करें, एक्सेप्ट करें कि रिजेक्ट करें कि क्या करें? एक जने का नो, एक जने का not a good investment, Srishti ji का कहना है, प्रवीण जी का कहना है फिफ्टी फिफ्टी। और भी मुझे सबसे जवाब चाहिए, गलत हो चलेगा कोई दिक्कत नहीं, सही गलत सब कुछ चलेगा, बस मैं चाहता हूँ आप पार्टिसिपेट करिए, पार्टिसिपेट करोगे तभी तो मजा आएगा सीखने का। Yes as return is exactly expected, magical choice accept, Prasanna ji ने कहा यस, धवल जी ने कहा। देखो मेरी बात ध्यान से सुनो, जो बंदे कह रहे हैं कि गुड इन्वेस्टमेंट नहीं है, या फिर जो बंदा कह रहा है कि फिफ्टी फिफ्टी, वो गलत कह रहा है। आप ये सोचो, आप तो कमा रहे हो वन लाख, आप ज्यादा कमा रहे हो, आपका तो twelve point nine five four percent का रिक्वायरमेंट था, जो आपकी रिक्वायरमेंट है वो तो अचीव हो ही रही है, तो कैसे बोल सकते हो कि फिफ्टी फिफ्टी? आप बोलो यहाँ पर प्रोजेक्ट एक्सेप्ट होगा, हाँ अगर एनपीवी जीरो से ज्यादा वो, वो और अच्छा प्रोजेक्ट है, वो और ज्यादा आपको रिटर्न दे रहा है आपके रिक्वायरमेंट से, अलग बात है। बट आप ये समझ लीजिए, अगर आपका रिक्वायर्ड रेट फिफ्टीन परसेंट है, हम बोलेंगे project should not be accept. अगर आपका रिक्वायर्ड रेट फोर्टीन परसेंट है तो भी हम बोलेंगे प्रोजेक्ट एक्सेप्ट मत कीजिए। लेकिन अगर आपकी रिक्वायरमेंट थर्टीन परसेंट है, हम बोलेंगे हाँ ठीक है, क्लोज टू थर्टीन ही तो हुआ, ट्वेल्व पॉइंट नाइन फाइव परसेंट। अगर मान लो आपकी रिक्वायरमेंट थर्टीन परसेंट होती तो एनपीवी शायद थोड़ा सा नेगेटिव आता, कुछ अमाउंट नेगेटिव आता, ज़्यादा नहीं आता। एक बार करके भी देख लेते हैं थर्टीन परसेंट में कितना आता। आप बोलते हैं one lakh forty two thousand divided one point one three equal M plus equal M plus equal M plus equal M plus M R C, four lakh ninety nine thousand four hundred forty six, पाँच सौ रुपये का फर्क है। आप क्या फाइव हंड्रेड रुपीज़ के लिए इतनी थोड़ी ना चिंदी हो आप कि फाइव हंड्रेड रुपीज़ के लिए प्रोजेक्ट को रिजेक्ट कर दोगे। आप बोलोगे यार क्लोज टू थर्टीन परसेंट तो हमारा आ ही रहा है, तो एनपीवी भले यहाँ पर नेगेटिव पाँच सौ भी आता ना, तो भी मैं बोलता हूँ प्रैक्टिकली आप प्रोजेक्ट को एक्सेप्ट कर सकते हो। आप बोलोगे मेरा थर्टीन परसेंट अप्रोक्सीमेटली मेरा रिटर्न दे रही है।
तो ये जो प्रोजेक्ट है ना, इसका इंटरनल रेट ऑफ रिटर्न मैं आपको बता दूं कितना पता है, इसका इंटरनल रेट ऑफ रिटर्न 12.954%। ये आईआरआर कहते हैं इसे। आईआरआर का मतलब ये प्रोजेक्ट काबिलियत रखता है कि हमें इतना रिटर्न देगा, जहां पर एनपीवी जीरो होता है। एनपीवी जीरो में जो रिक्वायर्ड रेट होता है ना, उसे हम आईआरआर भी कहते हैं, इंटरनल रेट ऑफ रिटर्न, जो आगे हम और सीखेंगे, टेंशन की कोई बात नहीं है। मतलब अगर किसी भी बंदे का, किसी भी इन्वेस्टर का रिक्वायर्ड रेट इतना या इससे कम हो, वो प्रोजेक्ट को एक्सेप्ट कर सकता है, यानी 13% तक प्रोजेक्ट एक्सेप्ट हो सकता है। जिसका 13% से ज्यादा रिक्वायरमेंट है, जैसे 15, 16, 17, वो प्रोजेक्ट को रिजेक्ट बोलेंगे, क्योंकि ये प्रोजेक्ट की खुद की काबिलियत कितनी है पता है, 13% रिटर्न देने की। वही चीज हम यहां पर सीख रहे हैं। तो आप बताइए एनपीवी जीरो में एग्जाम पर्पस के लिए, अब ये समझ लो, एग्जाम पर्पस के लिए एनपीवी जीरो में प्रोजेक्ट एक्सेप्ट होगा, एनपीवी ग्रेटर देन जीरो में भी प्रोजेक्ट एक्सेप्ट होगा, लेकिन एनपीवी लेस देन जीरो में प्रोजेक्ट रिजेक्ट होगा फॉर द एग्जाम पर्पस, क्योंकि एनपीवी लेस देन जीरो मतलब एनपीवी नेगेटिव, और एनपीवी नेगेटिव होगा तो प्रोजेक्ट को हम क्या करेंगे, हम रिजेक्ट मार देंगे। लेकिन एनपीवी ज्यादा हुआ मतलब जो आपका रिक्वायरमेंट उतना मिल रहा है, उससे ज्यादा भी मिल रहा है। अब कभी-कभी ऐसा भी होगा, आगे हम क्वेश्चन करेंगे जहां पर दो तीन अलग-अलग प्रोजेक्ट है, दो तीन अलग-अलग प्रोजेक्ट और सभी प्रोजेक्ट का एनपीवी पॉजिटिव ही है, सभी प्रोजेक्ट का एनपीवी पॉजिटिव ही है, तो आप बोलोगे सभी एक्सेप्ट कर ले। तीन प्रोजेक्ट है, तीनों प्रोजेक्ट का एनपीवी पॉजिटिव है, आप बोलोगे सर तीनों एक्सेप्ट कर लो, जी हाँ तीनों एक्सेप्ट कर लेंगे, बट अगर तीन में से हमें एक ही चुनना है तो ऐसा सिचुएशन में हम देखेंगे एनपीवी तो है, उससे उसमें भी तीनों में कौन सा बेस्ट है, उसके लिए हम प्रॉफिटेबिलिटी इंडेक्स एक निकालते हैं, वो भी सिंपल है, सब सिंपल चीज़ है। तो वो चीज़ के थ्रू हम जजमेंट ले लेंगे कि हमें कौन सा प्रोजेक्ट को एक्सेप्ट करना चाहिए, वो सब हम आगे बाद में सीखेंगे। तो फिलहाल आप बोलो यहाँ पर project should be accept, NPV zero में हम क्या करेंगे, प्रोजेक्ट को एक्सेप्ट करेंगे। अब इसी को बस मैं अब क्या करना चाहता हूँ पता है, इसी को मैं अनदर वे में एक बार फटाफट सॉल्व कर देना चाहता हूँ, ऑल्टरनेटिव आईसी का वे में मैं सॉल्व करना चाहता हूँ, जहां पर हम क्या करेंगे पता है, zero year, first, second, third, fourth, fifth year. देखो हम सबसे पहले लिखेंगे हमारा एनुअल रेवेन्यू कितना है हर साल। देखो हमारा एनुअल रेवेन्यू जीरो ईयर में तो हमारा एक खर्चा होगा ही, हमें पता ही है, वो बाद में हम लिख लेंगे। एनुअल रेवेन्यू हमारा कितना आएगा ये मुझे बता दीजिए। हर साल हमारा एनुअल रेवेन्यू आएगा 2,50,000 का। आईसी का स्टाइल में बता दे रहा हूँ मैं आपको, ये भी सिंपल है। 2,50,000 हर साल का रेवेन्यू है और कॉस्ट हमारा कितना लग जाएगा, 90,000 लग जाएगा, आई थिंक, यस 90,000 का हमारा कॉस्ट लग जाएगा।
नाइन्टी थाउजेंड का कॉस्ट लग जाएगा। इसमें हम डेप्रीशिएशन भी माइनस करेंगे। हालांकि डेप्रीशिएशन से कैश गिरता नहीं है, बट हम इसलिए माइनस करेंगे क्योंकि डेप्रीशिएशन में हमें टैक्स सेविंग मिलते हैं। जैसे सरकार हमसे two lakh fifty thousand minus ninety thousand कितना आता है, वन लाख सिक्सटी थाउजेंड में सरकार हमसे टैक्स नहीं लेगा। सरकार हमसे जो हमने इनिशियली फाइव लाख रुपीस इन्वेस्टमेंट किया है उस पर भी टैक्स का बेनिफिट मिलेगा। तो हम क्या करते हैं, टैक्स बेनिफिट लेने के लिए डेप्रीशिएशन माइनस कर देंगे। फाइव लाख रुपीस जो इनिशियली खर्चा किया था, पाँच सालों की लाइफ है, तो हम हर साल डेप्रीशिएशन वन लाख लगा देंगे। ये डेप्रीशिएशन माइनस इसीलिए करते हैं ताकि हम टैक्स बेनिफिट ले लें, और बाद में हम एड बैक भी कर देंगे इसको। ये माइनस, ये कैश फ्लो नहीं है, ये कैश आउटफ्लो नहीं है, हम माइनस करें टैक्स बेनिफिट लेने के लिए ताकि हम पीबीटी निकालें। अब इससे हम निकालेंगे profit before tax. Profit before tax कितना आ जाएगा आप देख लो, one lakh ninety sixty thousand आएगा मेरे ख्याल से। ये देखिए सिक्सटी थाउजेंड आपका प्रॉफिट बिफोर टैक्स आ जाएगा। इसमें हम टैक्स देंगे सरकार को, तब हमारा पेट आएगा। सरकार को हम टैक्स कितना देंगे, थर्टी परसेंट, यानी एटीन थाउजेंड का हम टैक्स देंगे। एटीन थाउजेंड आप देख लीजिए, एटीन थाउजेंड करके पांच बार टैक्स देंगे, नाइन्टी थाउजेंड टैक्स देंगे, वो मैंने पहले भी बताया था। नाइन्टी थाउजेंड, थ्री लाख कमाएंगे, नाइन्टी थाउजेंड टैक्स देंगे, टू लाख टेन थाउजेंड बचेगा। तो अब देखो पेट हमारा कितना आ रहा है, फोर्टी टू थाउजेंड आ रहा है, फोर्टी टू थाउजेंड का हमारा पेट आ रहा है। अब इसमें हम क्या करेंगे, डेप्रीशिएशन को एड बैक कर देंगे, क्योंकि डेप्रीशिएशन खर्चा नहीं हमारा, ये नॉन कैश आइटम है। इसको पहले माइनस किया था टैक्स बेनिफिट लेने के लिए, अब टैक्स बेनिफिट ले लिया, टैक्स का अमाउंट निकाल लिया, अब जो माइनस किया था वो फिर से प्लस कर दो। वन लाख माइनस किया था ना, फिर से प्लस कर दो, टैक्स बेनिफिट लेके प्लस कर दो इसको, अब लास्ट में प्लस कर दिया हमने, तो हमारा क्या आ जाएगा, कैश इनफ्लो आ जाएगा one lakh forty two, one lakh forty two thousand हमारा आ जाएगा। तो अब देखिए देयरफॉर हम बोलेंगे present value of all cash inflows, अगर हम फिफ्टीन परसेंट जो रिक्वायर्ड रेट है उससे बात करें तो उस हिसाब से हमारा क्या आ रहा था, four seven six double zero six आ रहा था हमारा जीरो ईयर का। और इनिशियल इन्वेस्टमेंट कितना है, present value of all, present value of cash outflow बोल दो या इनिशियल इन्वेस्टमेंट बोल दो, ये आया था फाइव लाख, हम शुरुआत में पैसे लगा रहे थे, हमें फ्यूचर में जो पैसा मिलेगा उसका प्रेजेंट वैल्यू ये है, शुरुआत में हम फाइव लाख पैसा लगा रहे हैं, तो मतलब हमारा एनपीवी तो है वो नेगेटिव, कितना आया माइनस कितना, twenty three thousand nine hundred ninety four था क्या, minus two three double nine four आया हमारा। देयरफॉर सिंस प्रोजेक्ट आपका एनपीवी नेगेटिव है, प्रोजेक्ट हम बोलेंगे शुड नॉट बी एक्सेप्टेड।
If require it fifteen percent. हाँ अगर थर्टीन या उससे कम होता फिर भी प्रोजेक्ट एक्सेप्ट हो जाता, बट यहाँ पर प्रोजेक्ट एक्सेप्ट नहीं होगा। तो देखिए एक तो मैंने पूरा डिटेल वाले वर्जन में सिखाया आपको, और अभी मैंने आपको क्या सिखाया कि ये भी सिंपल है, रेवेन्यू खर्चा माइनस किया, डेप्रिसिएशन माइनस किया, टैक्स निकाला, टैक्स दे दिया, उसके बाद डेप्रिसिएशन ऐड करके कैश इनफ्लो हमारा ये, उसकी प्रेजेंट वैल्यू ये आ गई। और जीरो ईयर में जो हमारा कैश आउटफ्लो है, ये देखो जीरो ईयर में हमारा जो कैश आउटफ्लो है, चलो इसको भी लिख के छोड़ देता हूँ, जो इनिशियल इन्वेस्टमेंट हमारा है वो भी तो माइनस होगा, इनिशियल इन्वेस्टमेंट कितना है, फाइव लाख है, और अगर इसको हम इधर भी रखें तो इधर हमारा फाइव लाख, ये कैश फ्लोस लिखते हैं, इसमें आउटफ्लो इनफ्लो दोनों है। फाइव लाख पहले जीरो ईयर में नेगेटिव है, लगेगा पैसा, ये आएगा हमारा पैसा, हमने एनपीवी निकाल लिया। बताओ ये चीज़ क्लियर है या नहीं, बोलो बोलो। ये कुछ भी रट्टाफाई किया नहीं हमने, कुछ भी रट्टाफिकेशन नहीं किया, कुछ भी प्रकार का रट्टाफिकेशन नहीं हुआ हमारा, हमने सब कुछ समझा है। बताओ ये चीज़ अगर आपको एकदम अच्छे से क्लियर है तो आज की क्लास को हम शॉर्ट ही रखेंगे, इतना ही। आगे जाके नेक्स्ट क्लास में कल हम सुबह ग्यारह बजे मिलेंगे, और कल सुबह ग्यारह बजे हम क्या करेंगे, अब Advanced Capital Budgeting का फर्दर आगे क्या क्या डिस्कशन है वो देखेंगे। बहुत सारी चीज़ें वहाँ पर, सेंसिटिविटी एनालिसिस है, है ना, प्रॉफिटेबिलिटी इंडेक्स है, उसके अलावा आपका और भी रिस्क निकालना भी होता है, वेरिएंस आ गया, कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन आ गया, मजा आएगा, मतलब सब कुछ ईजी है, डिसीजन ट्री भी सब कुछ ईजी मैं आपको बता रहा हूँ, क्योंकि अगर आप Advanced Capital Budgeting की बात करोगे ना, ये पहले भी था, आपको पता है, इससे पहले जो ओल्ड स्कीम था ना उसमें भी था पहले। आईसीए ने क्या किया, फिर उसे न्यू स्कीम लाए 2018 में, और उन्होंने क्या किया, उसे हटा दिया। अब वापस से चार पांच साल बाद वापस से जाग गए, अब बोले नहीं Capital Budgeting हटा दिया था ना, वापस से ले आते हैं। फिर Advanced Capital Budgeting नाम से लेके आ गए, और क्वेश्चन भी जो पुराना मटेरियल में था ना पुराना, वही डाल दिया। बहुत ईजी और बहुत मजेदार है Capital Budgeting, तो बहुत ही ईजी चैप्टर है, तो टेंशन की कोई बात नहीं। Capital Budgeting क्या, सब कुछ ईजी लगेगा अगर समझ के पढ़ोगे। फॉरेक्स हो, डेरिवेटिव्स हो, सिक्योरिटी वैल्यूएशन हो, सब कुछ आसान लगेगा। मुझे तो ऐसा फील होता है कि अगर कोई बच्चा समझ ले ना afm को, तो एंटायर सभी सब्जेक्ट्स में सबसे ज़्यादा ईजी, सबसे ज़्यादा इंटरेस्टिंग अगर कोई सब्जेक्ट आपको मिला है तो वो afm मिला है। बोर नहीं होते उसमें, मजा आता है, कोई फॉर्मूला याद करने की जरूरत नहीं। मैं अपना जो पढ़ाने का स्टाइल मैं आपको बता देता हूँ, अभी जो भी मैं आपको पढ़ाऊंगा वो आईसीए ओरिएंटेड भी रहेगा। मैं आईसीए के रेलेवेंट फॉर्मूलाज भी बताऊंगा, आईसीए के तरीके से भी हम सॉल्व कर लेंगे, है ना। मैं आपको बता दूंगा एग्जाम में कैसे करना है, बट हर जगह फॉर्मूला लगाने की जरूरत नहीं। फॉर्मूला की कोई मार्क्स नहीं होते, आपको अपने आंसर को एलाबोरेट करके लिखना होता है। आप अगर प्रॉपरली अपने आंसर्स को एलाबोरेट करके लिखते हो फुल मार्क्स मिलेंगे। मैंने काफ़ी सारे सर्टिफाइड कॉपीज देखे।
मैं आपको समझाऊंगा कि एग्जाम में कैसे प्रेजेंट करना है आंसर, जैसे करूंगा वैसे ही करना है, कोई फॉर्मूला के मार्क्स नहीं होते। और मैं मेक श्योर करूंगा कि AFM आपका एकदम ईजी हो जाए, ताकि एंड में आपको कोई भी चीज़ याद करने की जरूरत ना पड़े और सब कुछ एकदम ईजी लगे, प्रैक्टिकल लाइफ में भी आपके काम आए। क्योंकि मेरे कई सारे स्टूडेंट हैं जो बिग फोर या फिर अलग-अलग जगह पे काम करते हैं, जो वैल्यूएशन का काम करते हैं, और वो मेरे से बात भी करते हैं, गाइडेंस भी लेते हैं, और मुझे भी मजा आता है। और मैं ये भी चाहूँगा कि आप भी आगे जाके सिर्फ जीएसटी इनकम टैक्स में ना रहो, आप आगे जाके बड़ी-बड़ी कंपनीज के फाइनेंशियल रिपोर्ट बनाओ इंडेक्स के हिसाब से, आप वैल्यूएशन करो, ये सब चीज़ को काम करो। इसमें आपको कमाई भी बहुत मिलेगी, पैसे भी अच्छे आएंगे, नाम भी होगा, और आपको हर दिन रहेगा कि मैं कुछ सीख रहा हूँ, मजा आएगा। कुछ अच्छे काम करो ना जिसमें मजा आएगा। ये क्या जीएसटी वगैरह का ये सब रिटर्न वगैरह में कोई आनी जानी नहीं, कोई मतलब नहीं, ये तो सभी करते हैं। आप ऐसा करो जो सब नहीं करते, जो चुनिंदा लोग करते वो आप करो, और वही आपको मदद करेगा। दो सब्जेक्ट, एक फाइनेंशियल रिपोर्टिंग, एक AFM। इसलिए फाइनेंशियल रिपोर्टिंग में भी मैं मेक श्योर करता हूँ कि पूरा कंसेप्चुअली आपको सिखाऊं मैं। रिपोर्ट्स वगैरह भी हम कितनी बार खोलते हैं ताकि हम कंसेप्चुअली सीखें सारी चीज़ों को। AFM में भी हम पूरा कंसेप्चुअली सीखते हैं, और दोनों का कॉम्बो से आप किसी भी कंपनी का वैल्यूएशन या रिपोर्ट बना पाओगे, इस बात की मैं गारंटी दे सकता हूँ। तो चलिए आज की क्लास को हम यहीं समाप्त करते हैं। कल हम वापस से मिलेंगे सेम टाइम ग्यारह बजे और रेगुलरली मिलेंगे। और जिनको भी एक्सेस नहीं मिला टेंशन ना ले, आज एक्सेस सभी को शाम तक मिल जाएगा, सभी को शाम तक एक्सेस मिल जाएगा। कई सारे बच्चे उनको एक्सेस नहीं मिला, सभी को एक्सेस मिल जाएगा, टेंशन की। तो चलिए, यस, सृष्टि जी का कहना था फिफ्टीन परसेंट में गुड इन्वेस्टमेंट नहीं, बिल्कुल सही कहा, फिफ्टीन परसेंट में अच्छा इन्वेस्टमेंट नहीं है। और अब बता दूं, यस, ये पीडीएफ में अभी तो ये फिलहाल के लिए पीडीएफ में आपको Telegram पब्लिक चैनल में मैं शेयर कर दे रहा हूँ, आगे जाके फर्दर हम अपने ग्रुप पे ही हम शेयर करेंगे, ठीक है। किसी का कोई सवाल है तो मुझे पूछ सकते हैं, किसी का कोई सवाल है तो मुझसे पूछ सकता है। ये सारे नोट्स की सॉफ्ट कॉपी मिलेगी, गूगल ड्राइव में सारे नोट्स की सॉफ्ट कॉपी अपलोड कर दी जाएगी और सभी नोट्स की सॉफ्ट कॉपी आप लोग को मिलेगी। यस दीप जी, बुक्स जल्द डिस्पैच हो जाएगी, बहुत जल्द डिस्पैच हो जाएगी, टेंशन की कोई बात नहीं है, बुक्स डिस्पैच हो जाएगी। और कोई सवाल है किसी का तो पूछ सकते हैं। किसी ने क्लासेस एनरोल नहीं किया तो वो वेबसाइट में pratik jagati dot com से क्लासेस एनरोल कर सकते हैं। AFM की क्लासेस हो या एफ आर की क्लासेस हो आप, या फिर I D T की क्लासेस हो आसान सर की, आप वहाँ से एनरोल कर सकते हो pratik jagati dot com से। मैंने कहा ना वाईफाई जी बैच का टाइमिंग सुबह ग्यारह बजे से लेके one forty five, eleven A M से वन फोर्टी फाइव तक रहेगा। आज हमने पहली क्लास से शॉर्ट रखा है, रेगुलरली इलेवन ए एम से वन फोर्टी फाइव तक रहेगा।
सर ओल्ड डिस्काउंट को, ओल्ड स्टूडेंट को डिस्काउंट होगा क्या? डिस्काउंट तो ऑलरेडी हमने चलाया था, दो दिन हमने चलाया भी था डिस्काउंट, एंड आज भी मैंने देखा कई सारे बच्चे ने कहा डिस्काउंट मिस हो गया। कोई नहीं, काम करेंगे हम आज, मैं टीम को कह दूंगा कि आज रात तक है ना वापस से डिस्काउंट कूपन वो जो है ऑन कर दे, जिसको डिस्काउंट चाहिए। इससे फ़र्क क्या पड़ता है देखो, मतलब मुझे नहीं लगता कि कुछ फ़र्क पड़ेगा, अल्टीमेटली आपको एग्ज़ाम क्रैक करना है, बट फिर भी चलो ठीक है, मैं डिस्काउंट आज कुछ टाइम के लिए एक्टिवेट करा दूंगा, जो कूपन पहले था वो वाले एक्टिवेट कर। यस, फास्ट ट्रैक को भी मिलेगा Capital Budgeting, टेंशन की कोई बात ही नहीं है। Sir I have taken your classes July twenty three, where I get access for live classes. उसके लिए हम देखते हैं, रिकॉर्डिंग तो जरूर मिलेगी, लाइव के लिए हम देखते हैं क्या पॉसिबिलिटी है, सॉफ्टवेयर के हिसाब से डिपेंड। नहीं निक्की जी, एफ आर में रिकॉर्डेड बैच है, वो रिकॉर्डेड बैचेस ले सकते, लाइव नहीं है, फिर रिकॉर्डेड बैचेस ले सकते एफ आर में। चलिए जी, रिकॉर्डेड बैचेस देखिए आप एफ आर में, बस ये करो। मतलब सुबह के टाइम में, मेरा कहना है सुबह के टाइम में आप afm करो मेरे साथ, इवनिंग टाइम में आप एफ आर करो। और हम क्या करेंगे, हमारे ग्रुप के अंदर मैं आपको डेली बेसिस में, हम जैसे जैसे afm चलाएंगे, अगर आप लोग बहुत सारे लोग पार्टिसिपेट करोगे तो एफ आर के लिए भी मैं डेली बेसिस में टास्क दे दिया करूंगा, आज आज ये क्लास खत्म करो मेरे, लेकिन सुनते नहीं हो आप लोग, इसलिए देने का मन नहीं करते। अगर आप सुनोगे शिद्दत से फॉलो करोगे तो मैं डेली आपको टास्क दे दिया करूंगा, ये ये आप खत्म करो। बट मैं बाद में मैं बंद कर देता हूँ बीच में देना, क्यों? क्योंकि आप लोग सुनते नहीं हो। आप लोग कुछ दिन तो चलाते हो, बाद में आप लोग ढीले पड़ जाते हो, तो मेरे मैं भी डिमोटिवेट हो जाता हूँ यार, कर ही नहीं रहे कंप्लीट, फिर क्या फ़ायदा देने। तो अगर आप लोग भी एक होता है ना कि पूरा कर हो ना, अगर अच्छे से मतलब शिद्दत से मेरे टास्क को फॉलो करो तो मुझे भी टास्क देख के मजा आएगा, बट आप लोग फॉलो नहीं करते हो। यस, आज प्रसन्ना जी मैं डिस्काउंट कूपन जो पहले हमारे Telegram में दिया हुआ था आज मैं एक्टिवेट करा दूँ, आज आप उस डिस्काउंट को ले सकते हो। यस निशा जी, बीच में ब्रेक मिलेगा क्लास का आपका, इसलिए हमने 11 से 145 रखा, ढाई घंटे की इफेक्टिव क्लास रखेंगे, 15 मिनट का बीच में ब्रेक देंगे। रानी जी आपको मेल के थ्रू लिंक मिलेगा afm का। बहुत सारे बच्चों ने लिया हुआ, उन बहुत सारे बच्चों को मिला नहीं, बीच में बहुत ज़्यादा ऑर्डर्स आ गए थे जिसके चलते प्रोसेस नहीं हो पाया था। आज शाम तक सभी को एक्सेस मिल। यस मोहिनी जी, टेस्ट पेपर वगैरह हम देंगे। Sir live D T H L M S में होगा ना, और इस एनी सॉफ्ट कोई सॉफ्टवेयर का, ये सॉफ्टवेयर का चेंज है वहाँ पर होगा। यस, आप लोग फॉलो करोगे तो मैं टारगेट्स दूंगा, आप लोग फॉलो नहीं करोगे तो टारगेट्स देने का कोई सेंस बनता है, बात वही है। आप लोग फॉलो करोगे तो टारगेट्स दे के भी अच्छा लगेगा।
और मैंने नोट्स Telegram पब्लिक ग्रुप पे फ़िलहाल के लिए शेयर कर दिया। आगे जाके जो हम आपको व्हाट्सएप ग्रुप पे लिंक देंगे आपको क्लास एक्सेस के साथ, वहाँ पर आगे जाके हम आपको नोट्स वगैरह शेयर करेंगे और वहाँ पर ही हम डिस्कस करेंगे। यस वाईफाई जी, बुक्स डिस्पैच हो जाएगी जल्दी अभी और आप लोग की घर जल्द। चलिए सर, लाइव का सबको दो जिन्होंने रिकॉर्डेड लिया हो। हाँ सपना जी, उस चीज़ में हम कोशिश कर रहे हैं, अब थोड़ा सा पेशेंस रखिए, हम कोशिश करेंगे उस कि हम कैसे आप लोगों को एक्सेस दें। उसके लिए अगर कुछ लाइसेंस की का कुछ अगर नॉमिनल कुछ चार्ज होगा तो वो लेना पड़ेगा तो लेंगे, आपको देने की कोशिश करेंगे। नहीं अंजू जी, आपको रिकॉर्डेड ही देखना है। धवल जी आप निश्चिंत रहिए, मैं उन सब के बारे में बात करूंगा। एंड हमारा जो ग्रुप भी है, आप धवल जी जैसे आप लोग सभी एफ आर के ग्रुप में हो, ए एफ एम के ग्रुप में जो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग स्टूडेंट्स, वहाँ पर सभी इन्फॉर्मेशन दी जाएगी, टेंशन फ्री रहिए आप। चलिए, तो आज की क्लास गुवाहाटी में लाइव कराते हो क्या सर आप? नहीं, मैं लाइव नहीं कराता फेस टू फेस, सिर्फ ऑनलाइन। ऑनलाइन लाइव आप कर सकते हो, जैसे अभी आप कर रहे हो, फेस टू फेस लाइव नहीं होगा। जैसे अभी हमने यूट्यूब के थ्रू किया, वैसे हमारे सॉफ्टवेयर के थ्रू हम ऑनलाइन लाइव करें एफ एम के। यस उद्धव जी, ये क्लास रहेगा यूट्यूब, पहली क्लास है ये, आप डेमो समझ लो, जो समझ लो, दो क्लास रहेगी यूट्यूब। ठीक है, तो बोलिए आज के लिए विदाई लेते हैं। आज जो भी हमने पढ़ा प्लीज़ एक बार गो थ्रू कीजिएगा, रिवाइज कीजिएगा। मैंने ऑलरेडी नोट शेयर कर दिए, आप रिवाइज ज़रूर से कीजिएगा अगली क्लास में आने से पहले। कल हम फिर ग्यारह बजे सुबह मिलेंगे, ठीक है, ज़रूर से रिवाइज कीजिए। और आगे फर्दर तो मैं होमवर्क भी दूंगा, तो वो सब होमवर्क वगैरह भी आपको रेगुलरली करना है, पंक्चुअल रहना है, बस मेरा साथ दीजिए एग्जाम तक, एंड फिर आप ज़रूर क्रैक कर लोगे। नहीं पासक जी, कल भी रहेगा, कल आज और कल रहेगा, उसके बाद आगे सॉफ्टवेयर में हम करेंगे। कल भी यूट्यूब में आएगा, उसके बाद फिर आगे हम सॉफ्टवेयर में करेंगे। डन? बताओ। हर हर महादेव धवल जी, जय भोलेनाथ। चलो ठीक है, आज के लिए विदाई लेता हूँ मैं आप सभी से, टाटा बाय बाय। कल मिलता हूँ ग्यारह बजे सुबह। नहीं चिराग जी, ये आपका रेगुलर बैच है, हम सब कुछ डिटेल में समझेंगे। Fast track batch already separately recorded batch available है, आप उनको चाहो तो कर सकते हो, ले सकते हो। ये ये फास्ट ट्रैक बैच नहीं है, fast track batch already recorded आपकी website में मिल जाएगी प्रत्येक जगह पे, ठीक है। चलो नरेंद्र जी, मैंने कहा आज डिस्काउंट कूपन रहेगा, आज हम एक्टिव कर दे रहे हैं एफ आर ए एफ एम सभी का, आज आज के लिए हम एक्टिव कर देंगे। बहुत सारे बच्चे ने मुझे बोला भी था कि हम उस समय मिस हो गया या फिर मंथ एंड था ये वो, तो आज हम एक्टिवेट कर देंगे, जिनको भी आज चाहिए वो डिस्काउंट अवेल कर सकते हैं। आज हम आज हम आज आज के लिए हम रखेंगे, ठीक है। चलो बाय बाय एवरीवन, ठीक है।
कोई और कोई सवाल हो तो पूछ सकते हो। Chirag ji fast track batch already recorded available है, लाइव स्टार्ट नहीं होगा, रिकॉर्डिंग रिसेंटली रिकॉर्डिंग है, आप उसे आराम से फॉलो कर सकते हो, लाइव की जरूरत नहीं। रिकॉर्डेड बैच से एक बनाइए कंसिस्टेंट, रेगुलर बेसिस में पढ़ाई कीजिए, रोज एक क्लास कम से कम देखिए, आराम से आपका कंप्लीट हो जाएगा। यस, ये यूट्यूब में रोज नहीं होगी, पहली दो क्लास होगी जो यूट्यूब में रहेगी, आगे सॉफ्टवेयर में सब यूट्यूब में डालेंगे तो बच्चे पकड़ के पीटेंगे मुझे, बोलेंगे सर हमने पैसे दिए, फीस दिए, और ऑब्वियस सी बात है, है ना, और हम कैसे लेंगे, वो तो फ्री नहीं है ना। अब आप भी जब सीए बनोगे, आप भी आगे, आपको भी अपना घर चलाना होगा, तब आप समझो, अभी शायद क्या पता नहीं। एफ आर रिकॉर्डेड बैच है पैलेस जी, वो आप ले सकते हैं Pratik Jagati dot com, live batch नहीं होगा। गोविंद जी संडे को क्लास नहीं रखेंगे, जितना हो सके संडे को नहीं रखेंगे, जरूरत लगी तो रखेंगे, अदरवाइज नहीं रखेंगे। एक दिन तो ऑफ रखेंगे, आप लोगों से डिस्कस कर लेंगे। आप लोगों का कहना रहेगा नहीं सर सैटरडे संडे को क्लास रख लीजिए, किसी और दिन ऑफ दे दीजिए, वो ऐसा भी कर सकते हैं, तो उस हिसाब से हम प्लान कर लेंगे। मतलब वीकली हम छः क्लास रखने की पूरी कोशिश, पाँच तो मिनिमम है, five to six class weekly होगा, ठीक है। यस टोनी जी सब कुछ कवर होगा, सारी चीज़ें कवर होगी, टेंशन की कोई बात नहीं है। पाले जी डेमो एफ आर बैच के डेमो, ठीक है, मैं देखता हूँ, मैं यूट्यूब में अपलोड कर दूंगा एक, एक दो क्लास, पर मुझे नहीं लगता नीड है। चलो बाय बाय एवरीवन, ठीक है। चलिए चिराग जी मैंने बता तो दिया, फास्ट ट्रैक बैच स्टार्ट नहीं होगा, afm का ऑलरेडी रिकॉर्डेड बैच है, वहाँ से आप देख सकते हो, लाइव बैच नहीं लेंगे, fast track recorded batch already available. Yes Deep ji batch की एंड मैंने कहा फर्स्ट वीक ऑफ फरवरी में रिकॉर्ड प्लस लाइव दोनों मिला के, दोनों मिला के मैंने, ठीक है। रिकॉर्डेड तो मिल ही जाएगा, अब तुरंत ही मिल जाएगा आप लोग, जो रिकॉर्डेड है ना, जो जो रिकॉर्डिंग्स देखना है वो तुरंत ही मिल जाएगा। लाइव भी हमारा जो है पोर्शन वो हम फर्स्ट वीक ऑफ फरवरी तक खत्म कर देंगे। हाँ पालक जी फर्स्ट टाइम के लिए रेगुलर भी एफ आर और एग्जाम ओरिएंटेड दोनों में कोई ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, आराम से चल जाएगा, ठीक है। आई थिंक मैंने सभी की क्वेरी ले ली है, आज के लिए मैं विदाई लेता हूँ आप लोगों से, कल सुबह ग्यारह बजे। चलो बाय बाय एवरीवन।